Hello everyone, welcome to Unacademy JEE YouTube channel. I am Jayant Nagda, your JEE coach. आज के इस लेक्चर में हम wave optics की शुरुआत कर रहे हैं huygens principle से। हाँ बच्चों, तो यस, आज के इस लेक्चर में हम wave front and Huygens principle का कंसेप्ट डिटेल में समझेंगे। क्या वेव फ्रंट होता है, कैसे वो प्रोपोगेट करता है और कैसे उसकी वजह से दूसरे सेकेंडरी वेव फ्रंट्स बनते हैं, ये सब हम अमेजिंग विजुअल्स के साथ आज के इस लेक्चर में सीखने वाले हैं। I hope you are regular on the channel. If not, class 11 12th का फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स सबसे ऑसम अंदाज में highest quality free of cost इस चैनल से आप पढ़ सकते हैं। और इस चैनल से रेगुलर पढ़ने वाले छात्र अपने JEE में रेगुलरली सेलेक्ट हो रहे हैं। अमेजिंग रिजल्ट्स के साथ पहले बैच के रिजल्ट्स आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। All India rank 1 and 100 percentile and lots and lots of 99.9 percentile बच्चे अपने रेगुलरली लाते रहते हैं। विदाउट वेस्टिंग टाइम बच्चों चालू करते हैं wave optics का ये लेक्चर। तो एक चीज़ आपको बता दूं यहाँ पे कि इस बार हम wave optics के लेक्चर्स को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड में करेंगे क्योंकि अनएक्सपेक्टेडली डेट्स आ चुकी हैं JEE main 23 की। यस, जो भी होगा अपन wave optics को एज फास्ट एज पॉसिबल करेंगे, डेफिनेटली आपको इसमें मज़ा भी आएगा बच्चों। साथ ही साथ हम एक बार ऑप्टिक्स को रिवाइज कर लेते हैं क्योंकि हमने रे ऑप्टिक्स वाला पार्ट ऑलरेडी कर लिया है। ऑप्टिक्स को हमने कैसे डिफाइन किया था, स्टडी ऑफ लाइट, है ना। ऑप्टिक्स क्या चीज़ है? It's a branch of science that deals with the study of light and its properties. ये प्रॉपर्टीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, मतलब लाइट का क्या नेचर है ये हम जानने की कोशिश कर रहे हैं पूरे ऑप्टिक्स में। लाइट कैसे रिफ्लेक्ट होती है, रिफ्रैक्ट होती है, ये तो हमने डिटेल में रे ऑप्टिक्स में सीख लिया है, राइट बच्चों। यहाँ पे आपने दो पार्ट्स ऑफ रे ऑप्टिक्स, दो पार्ट्स ऑफ ऑप्टिक्स ऑलरेडी पढ़ा हुआ है। जिन बच्चों ने रे ऑप्टिक्स के लेक्चर्स नहीं देखे, देखना ज़रूर। बहुत ही स्कोरिंग चैप्टर है, JEE मेन ही नहीं JEE एडवांस में बहुत नंबर दिला देता है। तो यस, हमने दो पार्ट्स में ऑप्टिक्स को ऑलरेडी डिवाइड कर लिया है। First part is known as geometrical optics, जहाँ पे ज्योमेट्री यूज़ करके यानी कि रे डायग्राम यूज़ करके हम, अ, ऑब्जेक्ट की इमेज निकालते हैं, इमेज की पोजीशन निकालते हैं, वेलोसिटी निकालते हैं, उस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। साथ ही साथ बच्चों यहाँ पे हम आज चालू करने वाले हैं physical optics, also known as wave optics, ठीक है ना। कहीं कहीं पे I think कुछ बोर्ड इस, अ, कुछ बोर्ड्स में फिजिकल ऑप्टिक्स भी बोला जाता है इसे, बट यस लाइट के वेव नेचर से जो डील करने वाले ऑप्टिक्स है दैट इज wave optics. तो आप ये हेडिंग बना सकते हैं, आज का टॉपिक है wave optics. जैसे कि आपको मालूम होगा ऑलरेडी ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स में अपन ने रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन दोनों की बात करी। ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स में हमने total internal reflection, refraction into the other medium, ये सारी बातें करी है। और यहाँ पे भी एक्चुअली शुरुआती, मतलब आज के लेक्चर में तो हम रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन की बातें करेंगे, बट वो कैसे होता है using the concept of wave front. ध्यान देना बच्चों, यहाँ पे एक वेव फ्रंट इंसिडेंट है, उसकी वजह से दूसरे मीडियम में एक refracted wave front red colour में आप देख पा रहे हैं और सेम मीडियम में reflected wave front blue colour में आप देख पाएंगे, है ना। ये इंसिडेंट वेव फ्रंट होता है, एक रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट होता है इन द सेम मीडियम, एक रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट होता है। तो यही वेव फ्रंट के कंसेप्ट को सबसे पहले समझेंगे, तभी हम huygens principle को भी समझ पाएंगे। तो चलिए चालू करते हैं आज का ये टॉपिक wave optics. हेडिंग बना दें बच्चों, नए पेज पे नया चैप्टर लिख दे, हेडिंग बना दें। एंड आपको क्या लगता है, ये क्वेश्चन है मेरी तरफ से आपको कि क्या लाइट का वेव नेचर होता है या पार्टिकल नेचर होता है? इस डायग्राम को देखकर भी आप एक हिंट ले सकते हैं कि क्या लाइट का वेव नेचर है या पार्टिकल नेचर है, ये कैसे पता चलता है? बहुत सारे एक्सपेरिमेंट से वेरीफाई होता है कि लाइट यहाँ पे वेव नेचर शो कर रही है, पार्टिकल नेचर शो कर रही है। वो एक्सपेरिमेंट्स को भी हम डिटेल में पढ़ेंगे, बट उसका निष्कर्ष बच्चों ये निकलता है कि light actually wave as well as particle, मतलब लाइट का एक डुअल बिहेवियर होता है, दोगला बिहेवियर होता है लाइट का, कभी वेव की तरह कभी पार्टिकल की तरह वो बिहेव करती है। ये कैसे एस्टैब्लिश हुआ, ये फैक्ट जो है आज बड़ा कॉमन है, लाइट का एक डुअल बिहेवियर होता है। आपने इनफैक्ट अगर थोड़ा बहुत आइडिया लिया अपने क्लास 12th के सिलेबस का, तो हर एक मैटर का, मतलब कि हमारी तरह जो भी आसपास में चीज़ें, वस्तु का भी एक डुअल नेचर होता है, वहाँ पे भी पार्टिकल और वेव नेचर होता है। तो कैसे ये एस्टैब्लिश होता है उस पर अपने को डिटेल में एक अंडरस्टैंडिंग लेनी पड़ेगी। And that understanding starts from nobody else but the sir Isaac Newton. आपको पता होगा इनके बारे में बहुत कुछ। पार्टिकल नेचर के सबसे बड़े समर्थक, पार्टिकल नेचर को जिन्होंने हम बोल सकते हैं एक बुक की फॉर्म में लिख के एस्टैब्लिश किया, क्योंकि न्यूटन से भी पहले बहुत सारे साइंटिस्ट ने लाइट के ऊपर अपनी स्टडी तो करी थी, लेकिन पार्टिकल नेचर होता है लाइट, ये सबसे पहले किसी बुक में लिखने का श्रेय जाता है आइजैक न्यूटन को। आप उनकी बुक के बारे में ऑलरेडी पढ़ भी चुक पढ़ भी चुके हैं। ऑप्टिक्स, ये बुक को मैंने आपको बताया था कि ये ऑप्टिक्स नाम की बुक उन्होंने रे ऑप्टिक्स के जो मोस्ट सिद्धांत है, इनफैक्ट डिस्पर्जन प्रिज्म के केस में भी न्यूटन का बहुत बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन रहा है। Dispersion is the last topic we have done in the ray optics, याद है आपको? तो उसी तरह के बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स है ना, रिफ्लेक्शंस, रिफ्रैक्शंस है ना, थोड़ी सी स्पेलिंग अलग है ऑप्टिक्स की, क्योंकि उस ज़माने की इंग्लिश है जब ऑब्वियसली इंग्लिश थोड़ी सी लैटिन से ज़्यादा इंस्पायर्ड थी, तो ऑप्टिक्स की स्पेलिंग थोड़ी अलग है, but this is the book optics Newton had written in his era. And इस बुक में जो भी उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स किए हैं उनसे ये प्रूव होता है बच्चों कि light is made up of particles, है ना। तो उन्होंने एक थ्योरी दी, यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी, आप उसके बारे में शायद स्कूल में पढ़ते भी होंगे, नहीं भी पढ़ते होंगे, बट कभी ना कभी क्वेश्चन इस पर आ जाता है। That theory is known as corpuscular theory. बच्चों कॉर्पसल्स से बनी होती है, light is made up of tiny particles known as corpuscles, है ना। जैसे रेड ब्लड कॉर्पसल्स, अपने अपने ब्लड में क्या होता है, आरबीसी होता है, डब्ल्यूबीसी होता है। तो ये छोटे-छोटे कण हैं, कॉर्पसल्स हैं, जो कि दिखते तो नहीं है, क्योंकि अगर हम ब्लड को देखते हैं तो वो तो हमें इवनली रेड कलर का दिखता है, लेकिन अगर हम, अ, माइक्रोस्कोप के अंडर देखेंगे डेफिनेटली वहाँ पे रेड ब्लड सेल्स होते हैं, क्योंकि बहुत छोटे होते हैं। तो एक टर्म यहाँ पे यूज़ होती है corpuscles. What are these corpuscles, लिखना ज़रूर इसे कि light made, made up of tiny particles, these are small particles जिनसे लाइट बना हुआ है, tiny particles, very tiny. Small और टाइनी में बहुत फ़र्क आ जाता है ना, तो ये लैंग्वेज बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, स्पेशली आपके सब्जेक्टिव एग्जाम्स में, बोर्ड एग्जाम में जब लिखें। तो कॉर्पस्कुलर थ्योरी, इससे जो आपको निकल के आई है वो है कॉर्पस्कुलर थ्योरी। कॉर्पस्कुलर थ्योरी मतलब कॉर्पसल्स से बनी हुई light, and that is the reason why they travel in the straight line, है ना। ये एक रीज़न है जिसकी वजह से वो एक स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करते हैं। आपको याद होगा रे ऑप्टिक्स के भी शुरुआती पार्ट में अपन ने इसको स्टडी किया था कि अगर आपके पास एक बल्ब है जिससे हर डायरेक्शन में लाइट जा रही है, तो bulb is actually a source of all these corpuscles बच्चों, है ना। बल्ब जिससे लाइट निकल रही है, असल में लाइट नहीं निकल रही, उससे क्या निकल रही है, छोटे-छोटे पार्टिकल्स निकल रहे हैं जो कि हर दिशा में जा रहे हैं। और एक बार जब पार्टिकल स्टार्ट हो गया बल्ब से, तो वो क्या एक स्ट्रेट लाइन पाथ में ट्रैवल करने वाला है, राइट। और light travels in a straight line, rectilinear motion of light, जो कि, अ, शेडोज बनाने के लिए और बहुत सारे रे ऑप्टिक्स के सिद्धांतों के लिए इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, वो अपन ने काफ़ी डिटेल में ऑलरेडी पढ़ लिया है। तो यस, कंक्लूजन के न्यूटन ने एक थ्योरी दिया था, corpuscular theory, light is made up of these tiny corpuscles, these are the corpuscles now known as photons, है ना। आपने फोटॉन्स का तो नाम सुना ही होगा। आज के युग में, मतलब मॉडर्न फिजिक्स में इन्हें डेफिनेटली फोटॉन्स बोलते हैं, फोटॉन थ्योरी भी बोलते हैं, जो कि आइंस्टाइन ने बताई थी। बट शुरुआत किसने करी है? पार्टिकल नेचर होता है लाइट का, इस चीज़ की शुरुआत, इस चीज़ की नींव हम बोल सकते हैं किसने रखी है, वो रखी है आइजैक न्यूटन ने। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। टाइनी कॉर्पसल्स अगर हैं किसी भी लाइट के सोर्स से, वो स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करेंगे। ये सारे टाइनी कॉर्पसल्स कभी भी इलेक्ट्रिक या मैग्नेटिक फील्ड से अफेक्ट नहीं होंगे, not acted upon by electric और मैग्नेटिक फील्ड लिख सकते हैं आप। इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड से they are not affected. Who are not affected, these tiny particles, जिनको अब फोटॉन्स बोलते हैं, है ना। तो हम आगे आने वाले टॉपिक मॉडर्न फिजिक्स को भी जल्दी निपटाएँगे बच्चों। ये लास्ट क्लास के टॉपिक्स हैं जो कि कभी भी निपटाए जा सकते हैं, बट थोड़ा डिटेल में अपन इनको पढ़ेंगे, इंटरेस्ट से पढ़ेंगे तो मज़ा ज़्यादा आएगा, राइट। तो wave optics को अपन और मॉडर्न फिजिक्स को, जो कि लास्ट टॉपिक्स है आपके JEE के और बोर्ड एग्जाम्स के भी, उनको थोड़ा जल्दी करने वाले हैं अपन। आई होप आप लोग इन चीज़ों को थोड़ा बहुत लिखते भी रहे ना। ये जो भी टाइनी कॉर्पसल्स हैं इनको अब फोटॉन कहा जाता है। ये किसी भी इलेक्ट्रिक या मैग्नेटिक फील्ड से अफेक्ट नहीं होते, है ना। इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दिया, मैग्नेटिक फील्ड लगा दिया, तो ये उनकी वजह से डिफ्लेक्ट नहीं होंगे, मतलब इनके चार्जेस नहीं होते हैं, ठीक है। इस वजह से light travels in a straight line and cast shadows.
है ना। द मेन प्रूफ के लाइट स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करता है, उसका मेन प्रूफ क्या है, प्रमाण क्या है कि लाइट ट्रैवल करता है स्ट्रेट लाइन में, तभी ओपेक सरफेस पे वो एब्जॉर्ब हो जाता है और पीछे शेडो बनाता है। एब्सेंस ऑफ लाइट पीछे शेडो बनाता है। Light travels in a straight line, what is the proof of that? It casts shadows. समझ आ रही है बातें? बढ़िया, मस्त, कैसे हो बच्चों, मज़ेदार, ठीक है। और देखना कैसे शॉर्ट में मैं बता रहा हूँ, पार्टिकल नेचर या रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन प्रूव किया है न्यूटन जी ने। न्यूटन ने ये बोला कि reflection is nothing like but an elastic collision. अगर आपने कोलिजन्स में इलास्टिक कोलिजन एक टर्म पढ़ी है तो reflection is exactly like the elastic collision of these tiny corpuscles, only that the surface on which this particle is incident, है ना, ये, ये कोई सरफेस है, सपोज एक मिरर वाली सरफेस है, मिरर वाली सरफेस है, उस पर कोई भी पार्टिकल इंसिडेंट हो रहा है वो सेम एंगल पे रिफ्लेक्ट होगा। Angle of incidence will be equal to angle of reflection if the collision is elastic. तो मैं देखना क्या बोल रहा हूँ यहाँ पे, यहाँ पे ये चीज़ बोल रहा हूँ कि बच्चों इलास्टिक कोलिजन में कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन याद होगा 1 होता है, और उस केस में एंगल ऑफ इंसिडेंस जिस एंगल पे नॉर्मल से आ रही बॉल उसी एंगल पे चली जाती है नॉर्मल से। ये चीज़ आपने I am sure prove करी होगी इलास्टिक कोलिजन इन 2 डायमेंशन, बड़ा ही ईजी उसका प्रूव होता है। फिर एक और होता है जिसमें इनइलास्टिक कोलिजन होता है, जिसमें ये कंपोनेंट तो सेम रहता है बच्चों, याद है, ये वाला कंपोनेंट तो सेम रहता है बट ये वाला कंपोनेंट थोड़ा सा कम हो जाता है, उस केस में एंगल चेंज हो जाता है। तो यस, ये न्यूटन ने, क्योंकि न्यूटन तो महारथी है मैकेनिक्स के, उन्होंने क्या प्रपोज किया, जिस तरह से एक बॉल का इलास्टिक कोलिजन वॉल के साथ होता है, उसी तरह से एक कॉर्पुसेल का मिरर की सरफेस पे रिफ्लेक्शन होता है, hence angle of incidence is equal to angle of reflection. तो ये बात इतनी ऑब्वियस थी, आपको भी लग रही होगी राइट, बात इतनी ज़्यादा ऑब्वियस थी कि यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने इस बात को बिल्कुल मान लिया कि यार बंदा सही कह रहा है, लाइट का भी सेम एंगल रहता है और किसी इलास्टिक कोलिजन में भी एंगल सेम रहता है, मतलब लाइट में वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स इलास्टिक नेचर शो करते होंगे तभी जाके आपको सेम एंगल्स मिल रहे हैं, राइट। एंड सिमिलरली उन्होंने रिफ्रैक्शन को भी प्रूव किया। Newton has also given his theory about refraction which is not much interesting, क्योंकि कई बार अपने को लगता है कि कोई चीज़ किसी ने बोल दी है तो वो एक थ्योरी होती है, लेकिन प्रैक्टिकली जब तक वो प्रूव नहीं होती है तब तक उसे मान लेना नहीं चाहिए। तो देखना यहाँ पे न्यूटन ने क्या बोला बच्चों, रिफ्रैक्शन मतलब bending of the light while changing medium. Light ray किसी मीडियम को चेंज करते वक्त बेंड क्यों हो जाती है, तो उन्होंने ये कहा कि लाइट के जो पार्टिकल्स है कॉर्पुसेल्स वो अलग मीडियम के साथ अलग बिहेवियर करते हैं ना, वो एयर मीडियम में अलग बिहेवियर रखेंगे, ग्लास मीडियम या वाटर मीडियम के मॉलिक्यूल्स के साथ अलग एक इंटरेक्शन रखेंगे, है ना। तो जैसे ग्लास में या वाटर में लाइट के पार्टिकल्स एंटर होते हैं, उनका मॉलिक्यूल्स के साथ कुछ तो इंटरेक्शन होता है, डेफिनेटली होता है। If the particles of the denser medium attract the light, While interacting with it, interact करना मतलब उसके साथ किसी तरह का एक अट्रैक्शन शो कर रहा है, इसी वजह से बेंडिंग हो रही है। रिफ्रैक्शन का मतलब bending of light, and light क्यों बेंड हो रही है ऐसा न्यूटन ने अपनी बुक में लिखा है। यस, बिकॉज लाइट के पार्टिकल्स को ये वाला मीडियम थोड़ा अट्रैक्ट कर रहा है, इसकी वजह से ये एंगल चेंज हो रहा है। लेकिन एट द सेम टाइम हमें ये भी समझना पड़ेगा कि न्यूटन ने इन दोनों एंगल्स के बीच का रिलेशन नहीं दिया, स्नेल ने दिया था। स्नेल्स लॉ अपन ने डिटेल में पढ़ा है। Newton definitely had all these theories about light, Newton obviously had all these theories which explained the phenomenon also, लेकिन कहीं ना कहीं न्यूटन के एक्सप्लेनेशंस में कुछ कमियां भी थी जो कि वाजिब है, क्योंकि उस समय पे in the era of Newton, आप टाइम नोट करना, एरा ऑफ न्यूटन कब था, इतने साल पहले यार इतनी टेक्नोलॉजीज एडवांस्ड नहीं थी ना, साढ़े तीन सौ साल पहले अपन बोल सकते हैं। टेक्नोलॉजी एक्सपेरिमेंट करके वेरीफाई करना, अभी भी in fact bending of light क्यों होती है इसका एग्जैक्ट बच्चों अभी तो हमको ये भी नहीं पता है कि ग्रेविटी क्यों वर्क करती है। We have not even solved gravity. आपने इंटरस्टेलर देखी है कि नहीं? एक पॉइंट पे ग्रेविटी को अगर सॉल्व कर लिया तो we can live in the outer space also, but gravity he solve नहीं हो पा रही। मतलब क्यों अर्थ किसी एक पर्टिकुलर, अ, मास को अट्रैक्ट करती है, क्यों हम सब अर्थ से अट्रैक्टेड फील करते हैं, ये तो पता है कि फील करते हैं G M one M two by R square rule के तहत, बट क्यों करती है ये चीज़ आज तक नहीं पता है। ये सारी चीज़ें हैं, इनकी थ्योरीज हैं, अभी तक प्रूव नहीं हुई है। ये सारी चीज़ों को अभी भी हम थ्योरेटिकल आइडियाज़ के बेसिस पे ही परसीव करते हैं। तो law is a law, but why it is happening is still not known until this one very important guy comes into the picture. So he is the hero, he is in fact the guy जिसने पूरा wave optics का चैप्टर की अपन बोल सकते हैं नींव रखी है, and he is none other than Christian Huygens. जैसे आपने लेक्चर के टाइटल में नाम देखा होगा huygens principle, इन्होंने ही दिया है। बट हाइगन की जो स्टोरी है वो थोड़ी सी सैड रही है बच्चों। In fact if you see that Christian Huygens का जो बर्थ हुआ है वो न्यूटन के पहले हुआ या बाद में हुआ आप बताना। इसकी जो डेट ऑफ बर्थ है, ईयर ऑफ बर्थ है 1629 है, तो इन्होंने जन्म लिया है न्यूटन से पहले, है ना। इन चीज़ों को समझने की कोशिश करना यहाँ पे थोड़ा सा एक हम बोल सकते हैं कि दोनों के बीच में राइवलरी वाला एस्पेक्ट भी है। तो 1642 में न्यूटन वाज बॉर्न, बट 1629 में Huygens is already born. Huygens is elder than Newton. Huygens has put forward a theory. क्या थ्योरी इन्होंने रखा है देखना। इन्होंने बोला है कि लाइट जो है एक वेव फिनोमिनन होता है, लाइट पार्टिकल फिनोमिनन नहीं है। लाइट एक वेव की तरह, जैसे वेव ऑन अ स्ट्रिंग होती है, एक स्ट्रिंग पे जो वेव चलती है आपने देखा होगा कि पार्टिकल तो ऊपर नीचे मूव होते रहते हैं, लेकिन एनर्जी आगे कैरी फॉरवर्ड होती है। तो इन्होंने बोला है लाइट भी ना इसी तरह की एक एनर्जी आगे फॉरवर्ड हो रही है और पार्टिकल्स ऊपर नीचे वाइब्रेट कर रहे हैं। तो फिर उस केस में लोगों ने इनसे पूछा, काफ़ी पूछा कि ये कौन से पार्टिकल्स हैं जो ऊपर नीचे वाइब्रेट हो रहे हैं, are these the particles Just like how Newton is explaining, क्या ये पार्टिकल्स आगे भी मूव करते हैं? इन्होंने कहा नहीं नहीं, पार्टिकल्स तो मूव नहीं करते, बट एक ही पॉइंट पे ऑसिलेट होते हैं। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस इनको पूछा गया। जैसे एक सिंपल क्वेश्चन है कि why light travels in a straight line. अगर आप बोल रहे हो वेव नेचर है, ऊपर नीचे होना चाहिए, तो लाइट स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल कैसे कर रहा है? जब हम किसी लाइट को देखते हैं तो वो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक एक स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल कर रहा है, जबकि आप तो बोल रहे हो ऊपर नीचे ट्रैवल कर रहा है। तो इन्होंने ये कहा कि लाइट की वेवलेंथ इतनी छोटी है, लाइट की वेवलेंथ इतनी छोटी है कि आप दूर से देखोगे इतनी छोटी वेवलेंथ आपको ऊपर नीचे क्रेस्ट या ट्रफ दिखेंगे भी नहीं, है ना। और ये फैक्ट सही भी है, क्योंकि हमने, हमने आज जाना है, मॉडर्न एरा में अपन ने जाना है कि लाइट की जो वेवलेंथ होती है वो नैनोमीटर्स में होती है, right. 400 nanometre to 700 nanometre visible spectrum का रेंज होता है। तो हमें इतनी छोटी वेवलेंथ के क्रेस्ट और ट्रफ तो दिखेंगे नहीं, वेव ऑन अ स्ट्रिंग के फिर भी दिखेंगे। तो लाइट का वेव फिनोमिनन होता है, ये सबसे पहले किसने, आ, हम बोल सकते हैं हाइगन्स ने पब्लिश किया है 1678। Timeline is important, year is not important, obviously हम हिस्ट्री नहीं पढ़ रहे, बट टाइमलाइन इंपॉर्टेंट है कि हाँ, इनसे पहले ना न्यूटन ने अपने आइडिया दिया है और इन्होंने भी एक बुक ट्रिटीज ऑफ लाइट, इन्होंने भी बुक के फॉर्म में ये सजेस्ट किया है कि लाइट एक वेव फिनोमिनन है। लेकिन अगर आप कोई चीज़ ऐसी दुनिया में कहते हो जो कि द जायंट न्यूटन के अगेंस्ट जा रही है, तो क्या दुनिया वाले उसको मानने वाले हैं? तो the sad reality of our existence is कि अगर कोई इंसान कोई चीज़ कहता भी है, लेकिन अगर दुनिया में एक प्रचलन है, जैसे इंस्टाग्राम पे अभी एक ट्रेंड चल रहा है, तो लोग सारे वो ट्रेंड वाली वीडियोस देखते हैं, लेकिन ज्ञान वाली वीडियोस कम लोग देखते हैं। और आई थिंक जो लोग कम ट्रेंड को फॉलो नहीं करते हैं ना, जो लीक से हटकर अपनी डेस्टिनी को फॉलो करते हैं, वही तो JEE में सेलेक्ट होते हैं बच्चों। वही तो आईआईटी में और एनआईटी में कौन बच्चे सेलेक्ट होते हैं? Not the ones who are the part of the masses, they are the part of the classes. वो अलग हट के चलते हैं। ने Unacademy JEE चैनल से पढ़ते, बिलीव इट और नॉट, सारे बच्चे ना JEE की तैयारी कर ही नहीं सकते हैं। और इसी वजह से सीट्स भी लिमिटेड है। मतलब जहाँ पे सीट्स लिमिटेड है वहाँ पे मासेस का काम ही नहीं है, वहाँ पे सिर्फ कुछ ही बच्चे वैसे भी टिक पाते हैं। अपने पहले लेक्चर में तो बहुत एंथुसियाज्म होता है कि सब आ गए भाई, चलो हम तो पूरा चैप्टर पढ़ेंगे। यार जो लास्ट लेक्चर तक आता है ना, मतलब जो बना रहता है वो सेलेक्ट हो जाता है। एक छोटा सा मैं आपको मोटिवेशनल फैक्ट बताऊंगा कि आप अगर किसी दिन जब मन नहीं कर रहा है आपका पढ़ने का, किसी दिन जब आपने मन नहीं किया पढ़ने का तब भी पढ़ाई करी, that is the day you got selected. जिस दिन पढ़ने का मन नहीं था लेकिन तब भी आप लेक्चर में आए, you have shown up in the lectures, you have shown up in the अभ्यास sessions, that is the day you got selected my and not बाकी तो मन करा तो कुछ भी किया किसी ने, और मन तो बड़ा चंचल है, जैसा कि मैंने आपको कल भी अभ्यास में बताया। तो ये सारी बातें हम करते रहते हैं regularly, but yes this is the fact. Consistency कैसे आती है? जस्ट टू शो अप, है ना, कि भाई आपका मन नहीं है फिर भी आप कर रहे हो। और वैसे तो wave optics मेरा फेवरेट टॉपिक्स में से, बट मुझे भी अभी थोड़ी तबीयत की वजह से ऐसा लग रहा था आज करना है नहीं करना, बट यार एक बार आप स्टार्ट कर देते हो ना, once your 5 minutes into something, आप तो डेफिनेटली प्यार करने वाले। लड़ों का भी क्वेश्चन होगा, अगर आप 2 मिनट पहले टिक जाते हो तो उसके बाद आप उसको एक पॉइंट पे क्रैक कर ही लेते हो, right. It is the initial 2 minutes, 5 minutes. Yes, similar is the story of Christian Huygens, है ना। He, he wrote something down, he fought his entire life to prove this fact, but उस समय पे टेक्नोलॉजीज इनफ नहीं थी बच्चों। हाइगन के जो आइडियाज़ थे वो चले गए, अपनी बुक में ही रह गए। इनफैक्ट 100 ईयर्स तक, uh, the, the even he passed away, है ना, then he passed away, उसके बाद भी 100 ईयर्स तक nobody recognised his work. Just think about this, है ना। 1695 में अगर वो एक्सपायर हुए हैं, तो यहाँ पे देखना आपको सेवन, अ, 1801 में एक लेजेंडरी एक्सपेरिमेंट हुआ है जिसे आपने wave optics में पढ़ना है। That experiment is Young's double slit experiment, जहाँ पे ये प्रूव हुआ पहली बार कि वेव नेचर होता है लाइट का, है ना। तो जिस इंसान ने ये आइडिया दिया हाइगन्स, उसके 100 सालों तक नोबडी इज रिकॉग्नाइजिंग कि उसने क्या दिया है। ऑब्वियसली करेंगे भी नहीं क्योंकि टेक्नोलॉजी नहीं है, उसने जो चीज़ बोली है उसको वो आर्ग्यूमेंटेटिव प्रूफ भी होता है बच्चों, एक तो आर्ग्यूमेंट वाला प्रूफ भी होता है कि मैं कुछ बोल दूँ light is travelling in a straight line, ऐसा लग रहा है हमें क्योंकि वेवलेंथ इसकी बहुत छोटी है as compare to the dimension, कोई मानने वाला नहीं है उस पॉइंट पे। बहुत सारे लोग स्पेशली न्यूटन की फैंडम में थे कि भैया न्यूटन ने अगर कुछ भी बोल दिया, Newton obviously is the genius of his times, but Newton ने कुछ भी बोल दिया, आप उसको अगर बिना सोचे समझे मान ले रहे हो तो वो भी गलत है। And in fact Young has disproved Newton at this point with this famous experiment. So Young's double slit experiment बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट है। पूरे wave optics की मेन जान जो है वो वाई डी एस सी है। यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट को हम वाई डी एस सी बोलेंगे। थॉमस यंग ने इसको 1801 में कंडक्ट किया है। Thomas Young is the same guy जिसने यंग्स मॉडुलस का कंसेप्ट भी दिया है। ने अगर 11th क्लास में यंग्स मॉडुलस पढ़ा है तो he is the same guy जिसने यंग्स मॉडुलस का कंसेप्ट भी दिया है। तो देखना इन, इन्होंने एक इंटरफियरेंस एक्सपेरिमेंट किया है। अगर आपने साउंड वेव पढ़ा है तो आपने इंटरफेरेंस ऑलरेडी पढ़ा है, बट मैं अज्यूम करके चल रहा हूँ कि तुम लोग गधे हो, मतलब एज इट इज़ 11th में कुछ टॉपिक स्किप करके आ गए हो, तो that is fine, nothing will be affected. In fact जब भी हम wave optics पढ़ाते हैं तो वेव का जो भी आपका बैकलॉग है 11th का, उसको कवर करके भी चलते हैं। तो एक इंटरफेरेंस एक्सपेरिमेंट होता है बच्चों, जिसमें दो सोर्सेज की वजह से जो लाइट आ रही है उसकी वजह से कभी ब्राइटनेस बनती है।
बट कभी डार्कनेस भी बनती है। तो देखना इसका एक विजुअल रिप्रेजेंटेशन है डायग्राम में, आपको यहाँ पे दो सोर्सेज दिख रहे हैं, दो सोर्सेज यानी कि दो स्लिट बोलते हैं इनको लाइट की, और इन दो सोर्सेज की वजह से अल्टीमेटली क्या होता है, सामने स्क्रीन पे अभी ब्राइट आ रहा है, कहीं कहीं पे ब्राइटनेस आ रही है, ब्राइटनेस तो समथिंग विच वी एक्सपेक्ट है, बट कहीं कहीं पे डार्कनेस भी आ रही है। Can you see the dark points also? यहाँ डार्क है, यहाँ डार्क है। तो light plus light equal to darkness, ये मैंने आपको बोला था इंटरफेरेंस एक्सपेरिमेंट होता है कि दो लाइट सोर्सेज के सामने वाली स्क्रीन पे एक पॉइंट पे, एक पॉइंट ही नहीं इनफैक्ट कई पॉइंट पे डार्कनेस भी होने वाली है। Why is this darkness happening? Because दो वेव्स जब इंटरफेयर करती हैं, दो वेव्स जब एक दूसरे के साथ चलती हैं तो कुछ पॉइंट्स पे एक दूसरे को काट देती है और वो काटने से डार्कनेस बन जाती है। तो ये light plus light equal to darkness का प्रूफ है, यानी कि इंटरफेरेंस एक्सपेरिमेंट है, क्योंकि लाइट के वेव नेचर को प्रूव करता है। लाइट के वेव नेचर को प्रूव करता है, कैसे करता है आप देखना यहाँ पे डायग्राम में कि लाइट अगर दो स्लेट्स के थ्रू जाती है तो स्क्रीन पे हम क्या एक्सपेक्ट करेंगे कि दो ही बैंड बनेंगे, ये एक स्लेट है और ये दूसरी स्लेट, मतलब एक ओपनिंग है ना बच्चों। स्लेट मतलब आपने बहुत ही पतली सी एक कार्डबोर्ड में बहुत ही पतली सी स्लेट बनानी होती है, बहुत बड़ी नहीं बना सकते, यहाँ पे तो दिख रहा है बड़ा सा, बहुत पतली सी बनानी है। और अगर उसके थ्रू लाइट भेजते हैं आपको एक मैक्सिमा मिनिमा मैक्सिमा मिनिमा का पैटर्न दिखता है ना। What is this pattern? यहाँ पे सेंटर में मैक्सिमा है, फिर डार्कनेस है, फिर मैक्सिमा है, फिर डार्कनेस है। इस तरह का एक सोर्स की वजह से मैक्सिमा मिनिमा के यानी कि ब्राइट एंड डार्क का पैटर्न बनता है। अगर लाइट का वेव नेचर नहीं होता, अगर लाइट का पार्टिकल नेचर होता तो कुछ ऐसे आपको स्क्रीन दिखता। देखना यहाँ पे बहुत अमेजिंग विजुअल से ये तो फील आएगी कि लाइट का अगर पार्टिकल नेचर कॉर्पोसेलर थ्योरी के हिसाब से अगर हम देखें तो वो दो बैंड इस तरह के बना देगा स्क्रीन पे सामने, दो इस तरह के आपको बैंड दिख जाएँगे just in front of the slit, है ना। दो खिड़कियाँ अगर आप खोल दोगे तो खिड़कियों के जस्ट सामने धूप रहती है, हमें अच्छे से पता है। लेकिन these are slits, very small dimensions, wavelength के ऑर्डर के इनके डायमेंशंस हैं। उस केस में आपको ये नहीं दिखता है ना, if the light is considered as a stream, stream of particles then आपको दो बैंड दिखने चाहिए। लेकिन यंग ने जब एक्सपेरिमेंट किया है तो हमें दो बैंड्स नहीं दिख रहे हैं बच्चों, यहाँ पे और यहाँ पे और यहाँ पे और यहाँ पे। इनफैक्ट स्क्रीन के एंड में जाके भी अपने को ब्राइट स्पॉट दिख रहा है। मतलब लाइट का एक वेव नेचर होता है जो कि हाइगन ने बोला था। तो you can note that timeline क्या है कि 1698 के बाद ऑलमोस्ट 100 ईयर्स के बाद, 100 साल से भी ज़्यादा के बाद ये प्रूफ आया है, ठीक है ना। ये प्रूफ आया है, इतना लेट आया है। और उसके बाद जब हमने ये जाना है कि न्यूटन की जो थ्योरी थी, कॉर्पस्कुलर थ्योरी थी, वो यहाँ पे गलत हो रही है। मतलब एक तरह से यंग के एक्सपेरिमेंट ने न्यूटन की थ्योरी को डिस्प्रूव कर दिया है। बच्चों अपन बोल सकते हैं यहाँ पे कि Thomas Young has literally disproved Newton's corpuscular theory, because what we expect is according to Newton's theory just two bands, है ना, पार्टिकल जाके वहाँ सामने चिपक जाएँगे। न्यूटन की थ्योरी बोल रही है कि पार्टिकल स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करेंगे और दो ही बैंड दिखने चाहिए, बट क्या दो दिख रहे हैं हमें? हमें दिख रहा है हर जगह पे मैक्सिमा मिनिमा, हमें दिख रहा है स्क्रीन के एंड्स में भी मैक्सिमा मिनिमा, है ना, मतलब लाइट वहाँ तक भी पहुँच पा रही है। और ये कैसे संभव है? Only if light has a wave nature. तो Young's double slit experiment proves that light has a wave nature, hence light behaves like a wave in double slit experiment. ठीक है, तो क्या इसका मतलब ये है कि लाइट पार्टिकल कभी थी ही नहीं, हमेशा वेव ही थी? क्या इसका ये भी मतलब निकल के आता है कि लाइट का तो फिर वेव नेचर ही होना चाहिए, जो भी न्यूटन ने कहा सारी बातें गलत है? तो ऐसा भी नहीं है बच्चों, कि लाइट का इस एक्सपेरिमेंट में वेव नेचर है, बट ऐसे और भी एक्सपेरिमेंट्स हैं। मैं आपको सारे एक्सपेरिमेंट्स यहाँ पे बताने वाला हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देना कि कैसे हर एक एक्सपेरिमेंट के लिए किसने क्या एक्सप्लेनेशन दिया। This is Newton himself, particle nature के समर्थक। This is Huygens, wave nature जिन्होंने प्रपोज किया सबसे पहले। पार्टिकल नेचर और वेव नेचर दोनों ही रिफ्लेक्शन को एक्सप्लेन करते हैं बच्चों, रिफ्रैक्शन को एक्सप्लेन करते हैं। जैसा अपन ने देखा न्यूटन ने कैसे रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन को एक्सप्लेन करा है, हाइगन ने भी अपनी बुक में एक्सप्लेन करा है। हाइगन की जो ट्रिटीज ऑफ लाइट है उसमें उन्होंने एक्सप्लेन किया है इंटरफेरेंस को भी, डिफ्रैक्शन को भी और पोलराइजेशन को भी। तो ये तीन फिनोमिनन है जो कि अभी तक हमने नहीं पढ़े। हमने ये और ये तो पढ़ लिया रे ऑप्टिक्स में, बट कैसे ये तीन फिनोमिनन न्यूटन ने एक्सपेक्ट भी नहीं किए थे क्योंकि ये वेव नेचर वाले फिनोमिनन है। These are some properties shown only by wave. अगर आपने साउंड वेव पढ़ा है, आपने interference of sound wave already पढ़ा है, डिफ्रैक्शन ऑफ साउंड का कंसेप्चुअल नॉलेज लेना होता है, और polarisation of wave on a string already आपने पढ़ा है। नहीं पढ़ा है don't worry again, polarisation diffraction इन्हें हम बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। Wave Optics में तो पढ़ना ही होता है, इन पे बेस्ड क्वेश्चंस हर साल जेईई मेन में आते ही आते हैं, या तो डिफ्रैक्शन पे आएगा, पोलराइजेशन पे आएगा, आते ही आते हैं। एंड एक क्वेश्चन अलग से वाई डी एस सी पे भी आएगा या वेव फ्रंट के कंसेप्ट, मतलब Wave Optics से आप अपने 25 में से 2 क्वेश्चन पक्के मानो। 25 क्वेश्चन आते हैं फिजिक्स में जेईई मेन में। तो इनफैक्ट एक शिफ्ट ऐसी थी जो कि 21 में थी, 22 वालों में तो ऐसा नहीं हुआ, बट 21 के बच्चों एक शिफ्ट ऐसी थी जिसमें Wave Optics के 5 क्वेश्चन आए थे। कैन यू बिलीव इट, 25 में से 5 क्वेश्चन Wave Optics से ही आए थे। इस चैप्टर को अपन 8 घंटे 10 घंटे में कवर करने की कोशिश करेंगे। अगर आप 8-10 घंटे नहीं देख सकते अपने 5 क्वेश्चन के लिए, मुझे अब नहीं लगता 5 क्वेश्चन आएँगे, वो बाय फ्लूक था। Wave Optics अलोन का वेटेज 20% नहीं हो सकता, but in general wave optics alone का वेटेज आपका, अ, 12-13% होता है रफली, ठीक है ना। और रे ऑप्टिक्स का भी उतना ही होता है। अब रिसेंट ईयर के जो ट्रेंड्स देखे गए, ऑप्टिक्स का आपका 25% का बच्चों वेटेज होता ही होता है। तो 25% in JEE main and JEE advance is a big deal, you know that, yes और नो। सो इफ ऑप्टिक्स से वो आ रहा है तो वेव नेचर होते हैं। ये किसने एक्सप्लेन किया था, हाइगन ने एक्सप्लेन किया था या न्यूटन ने एक्सप्लेन नहीं किया था, ठीक है। न्यूटन ने एक्सपेक्ट ही नहीं किया था वेव नेचर, बट हाइगन ने दोनों चीज़ें एक्सप्लेन करी थी, ये तो सबको पता था उस समय, बट ये भी तो इससे तो यही लग रहा है कि हाउ करेक्ट हाइगन इज, है ना। इससे तो यही लग रहा है अपने को कि हाइगन्स कितना ज़्यादा सही है as compare to Newton. But wait until one more experiment that change the entire, entire story. In fact इस पॉइंट तक बहुत सारे लोग मतलब हाइगन को देवता मानुस मानने लगे थे कि भाई इस इंसान ने तो जो लिखा है वो कितना है ना, और लोग गिल्टी फील कर रहे थे कि हाइगन ने कितना, आप भी कर रहे होंगे आई एम श्योर यार उसके, and he, he spent his life, life in, uh, poverty, है ना। ऐसा नहीं कि उसके पास बहुत ज़्यादा, बहुत सारा पैसा था या ऐसा, मोस्ट ऑफ द साइंटिस्ट के साथ ऐसा ही होता है, their theory is not proved in time, अभी भी होता है, if your theory given by you is not proved within time तो आपको वो नोबेल भी नहीं मिलता है। आपको मतलब वही बात है कि बहुत सालों तक वेट करते करते आपको कुछ भी पैसा नहीं मिलता है उस थ्योरी का, इतने साल उसमें दिए। तो इस पॉइंट तक, अ, हाइगन्स के लिए आपको भी बहुत सिंपैथी होगी। But, uh, what if I tell you कि Huygens is also not entirely right, है ना। There came an experiment which proved particle nature of light after this Young's double slit experiment. Young's double slit experiment के भी 100 साल के बाद, यानी कि 1900 के आसपास एक पार्टिकल नेचर का एक्सपेरिमेंट आया है। आप उस एक्सपेरिमेंट को अच्छे से जानते हैं, लाइव चैट में उस एक्सपेरिमेंट का नाम लिखिए जल्दी से। वो पार्टिकल नेचर का एक्सपेरिमेंट, मतलब पार्टिकल नेचर को प्रूव करने वाला एक्सपेरिमेंट क्या था, उसे किसने एक्सप्लेन किया। तो yes, there is one more legendary experiment जो कि आपके सिलेबस में भी है, है ना। इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन, पोलराइजेशन के बाद फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एक एक्सपेरिमेंट है जो कि अल्बर्ट आइंस्टाइन ने एक्सप्लेन किया था। अल्बर्ट आइंस्टाइन ने कभी भी खुद एक्सपेरिमेंट नहीं किया था, बट एक्सप्लेन किया था, इस वजह से उनको नोबेल मिला है। एंड दैट सफिशिएंटली प्रूव्स कि लाइट का पार्टिकल नेचर है। Photo electric effect I am sure आपने केमिस्ट्री में पढ़ा है क्लास 11, हम भी उसको डिटेल में मॉडर्न फिजिक्स का पहले ही चैप्टर है ये, डिटेल में पढ़ेंगे। And will see how the photo electric effect is proving particle nature but disproving wave nature. तो ये जो दो चीज़ें हैं बच्चों, एक तो इंटरफेरेंस एक्सपेरिमेंट में क्या हो रहा है, एकदम वेव नेचर प्रूव हो रहा है, अपन ने पीछे देखा, एंड कैसे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में पार्टिकल नेचर प्रूव हो रहा है ये अपन देखेंगे। तो यहाँ से न्यूटन ने, सॉरी, यहाँ से आइंस्टाइन ने, इनफैक्ट बहुत सारे और भी साइंटिस्ट ने यहाँ से बोलना चालू किया then light has a dual nature है। लाइट बहुत ही दोगला है, कभी तो वे, वेव नेचर शो कर रहा है इंटरफेरेंस एक्सपेरिमेंट में, वाई डी एस सी में, कभी वो पार्टिकल नेचर शो कर रहा है, और डिपेंड करता है सिचुएशन पे कि वो कौन सा नेचर शो करेगा, है ना। तो लाइट के ऊपर है, उसका मर्जी है इनफैक्ट कि वो कौन से डायरेक्शन में चला जाएगा, वेव या पार्टिकल। बट यहाँ तक की स्टोरी आपको कैसी लगी सो फार लाइव चैट में आप लोग बताएँ, और एक अपना फीडबैक इस क्वेश्चन के बारे में भी दे दें। This is the first question, what do you say about this question? Very nice है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट आप लोग को पता है।
Very nice, very nice. Brain hustle, Muskan, Deepanshu, Prakash, बहुत ही बढ़िया, आयुषी, इंटरेक्शन है। इस चैप्टर के देखते पाँच छः लेक्चर में अपन करेंगे, है ना, मस्ती से करेंगे। I hope everybody is writing C in the live chat कि लाइट के दोनों नेचर हैं, मतलब आपको ये बात समझ में आ रही है कि लाइट का वेव फिनोमिनन भी है, पार्टिकल फिनोमिनन भी। आपको एक एक अगर एग्जांपल देना पड़ेगा लाइट के वेव फिनोमिनन को बताने वाला कौन सा एक्सपेरिमेंट है, तो आप बोलोगे वाई डी एस सी, लाइट का इंटरफेरेंस एक्सपेरिमेंट। वाई डी एस सी को डिटेल में अपन पढ़ेंगे, एक लेक्चर या दो लेक्चर वाई डी एस सी पे इनफैक्ट करने पड़ेंगे अपने को, क्योंकि उसी पे क्वेश्चन मेनली आते हैं। अब पार्टिकल नेचर के लिए मॉडर्न फिजिक्स में फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को डिटेल में पढ़ेंगे। Photo electric effect but is a very important proof of light being या light showing particle nature, right. तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के अलावा भी बहुत सारे अब एक्सपेरिमेंट्स हैं ना। Now we have like contributions of so many scientist. दो इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट के नाम मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ आपको। तो देखना यहाँ पे बीच बीच में फ्रेस्नेल, फोकॉल्ट, मैक्सवेल है ना। In fact James Clerk Maxwell is the guy जिसने लाइट के वेव नेचर को प्रूव किया है, है ना। हम बोले कि एक बार प्रपोज किया है हाइगन्स ने, बट जेम्स क्लर्क मैक्सवेल की मैथमेटिक्स बहुत स्ट्रांग थी, तो इन्होंने मैथमेटिकली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो कि आपका ऑलरेडी हो चुका है, राइट। आप लोग का ई एम वेव हो चुका है क्या यूट्यूब पे, इस बार मुझे बताना। If not will do it, but according to me this has been done, is it, बताना, ठीक है ना। अपन ने आ, कहीं ना कहीं इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के बाद ही कर लिया होगा, तो काफ़ी टाइम हो गया मेरे ख्याल से कर लिया अपन ने। तो he has obviously predicted electromagnetic waves की एग्जिस्टेंस कि हाउ, हाँ इस बार हो गया है, ठीक है ना। तो यस, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स मैक्सवेल्स इक्वेशंस से हमने समझी थी। मैक्सवेल इक्वेशंस आपको ये बताती है कि लाइट का एक वेव नेचर है, है ना। But at the same time जैसे अपन ने बोला कि पीछे अल्बर्ट आइंस्टाइन ने भी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के थ्रू बता दिया था कि light is made up of photons, light is made up of these energy packets. Photons के कंसेप्ट को भी बहुत डिटेल में अपने को मॉडर्न फिजिक्स में समझना है। बट यस, लाइट के फोटॉन नेचर यानी कि पार्टिकल नेचर को प्रपोज करने वाले Einstein is on the particle side है। तो वेव साइड, पार्टिकल साइड, ये बहुत सारे और भी नाम है, फ्रेस्नेल, फोकॉल्ट, और इन्होंने सभी ने इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन एंड पोलराइजेशन है। तो ये तीन प्रॉपर्टीज आपको ध्यान में रखनी है। ये तीन प्रॉपर्टीज है बच्चों लाइट की, जिससे पता चलता है कि लाइट का एक वेव नेचर है। लाइट का वेव नेचर भी है, पार्टिकल नेचर भी है। पार्टिकल नेचर आपको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में पता चलेगा कि लाइट जब एक मेटल की सरफेस पे इंसिडेंट होती है, उसकी अगर सफिशिएंट वेवलेंथ है, अगर उसकी frequency greater than threshold frequency है, केस में फोटो इलेक्ट्रॉन्स एमिट होते हैं, मतलब इलेक्ट्रॉन्स अगर एमिट होंगे देन उस केस में उसका पार्टिकल नेचर एस्टैब्लिश होता है। तो इसे अपन एक लेक्चर पूरा देना पड़ेगा मॉडर्न फिजिक्स का पहला लेक्चर कि हाउ, जैसे कई बच्चों को ये नहीं पता होता कि why is photo electric effect particle nature है, why is photo electric effect particle nature of light.
ये कई बार आपको पता नहीं होता है, इसको अपन डिटेल में समझेंगे उस लेक्चर वन में, बट उसके लिए वेट करो। एंड 1905, तो थोड़ी सी टाइमलाइन देख लेते हैं कि आइंस्टाइन ने 1905 में ये जानते हुए डुअल नेचर प्रपोज किया, क्योंकि उनको पता है कि पहले वेव नेचर प्रूव हो चुका है, पार्टिकल नेचर प्रूव हो रहा है, मतलब लाइट अपने सुविधा अनुसार एक डुअल नेचर वेव या पार्टिकल नेचर शो करेगी depending on the interaction with surrounding. आसपास में कैसी सिचुएशन है, जैसे आपका भी एक डुअल नेचर होगा आई एम श्योर, आसपास में दोस्त है तो आपकी अलग ही भाषा होती होगी, आसपास में पेरेंट्स हैं, अंकल आंटी है तो आप अलग ही एक नेचर शो करते होंगे। आई एम श्योर उसी तरह का नेचर लाइट का भी है, डुअल नेचर। और इवन इलेक्ट्रॉन्स, जैसे मैंने शुरू में बोला था कि वेल एस्टैब्लिश जो पार्टिकल्स हैं, जैसे आप हैं, हम हैं, पास में जो भी वस्तु है, मैटर है, उसका भी एक डुअल नेचर होता है, ये प्रूव हो चुका है। इलेक्ट्रॉन जो कि एक पार्टिकल होता है उसका भी एक वेव नेचर होता है, उसका भी एक interference, maxima minima and diffraction experiment होगा, जो कि अपन dual nature of matter and radiation में पढ़ेंगे। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं सारी, बट आई होप थोड़ा थोड़ा आपको जिस्ट समझ में आया है इसका। एंड अगर आपको ये क्वेश्चंस हो जाते हैं तो आपको वो समझ में आया जो मैं समझाना चाह रहा हूँ। तो let's do a couple of questions. Game changer हो रहा है बेटा, क्या बात कर रहे हो यार तुम लोग। यार ध्रुव, आप क्लियरली नए हो चैनल पे बेटा, और हर चीज़ जो इस टीम ने कभी भी कमिट किया है ना वो ख़त्म भी किया है। देखो कुछ ऐसे चैनल्स होते हैं जहाँ पे चीज़ें चालू होती है बट ख़त्म नहीं होती। बट यार unacademy JEE इस मामले में यूनिक है, क्योंकि हमने जो सीरीज़ चालू करी है ना हमने ख़त्म भी करी है। आप थोड़ा रेगुलरिटी रखो, गेम चेंजर तो चल रहा है, कल भी हुआ है, आज भी हुआ है, मेरा कल है, कल ई एम आई ए सी करेंगे बेटा। एक सीरीज़ को पूरा फॉलो करो, लेकिन शुरू कर दिया तो उसको अंत तक आप फॉलो करो। बच्चे नहीं करते, जो करता है वो आई I T में सेलेक्ट होता है, सिंपल सी बात। चलिए आंसर आ गए इस क्वेश्चन के, सभी लोग सी या डी लिख रहे हैं। Okay let's see. Light travels, बच्चों लाइट का वेव नेचर क्यों है? क्या लाइट ट्रैवल कर रही है स्ट्रेट लाइन में इसलिए नहीं है तो पार्टिकल नेचर है, या लाइट एग्जिबिट कर रही है रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन, वो तो दोनों में ही कर रही है। बच्चों ये एक्सपेरिमेंट है ना, ये लिख लो। जो बच्चे डी लिख रहे हैं ये तीनों नाम लिखिए आप, आपको एक क्वेश्चन आ सकता है वन या टू नंबर का अपने बोर्ड एग्जाम में। ये चीज़ें तो इतनी सस्ती कि बोर्ड एग्जाम में भी एक दो नंबर के ही क्वेश्चन आएंगे कि लाइट के कौन सी प्रॉपर्टीज़ है जिससे वेव नेचर कंफर्म हो रहा है, इंटरफेरेंस है, डिफ्रैक्शन है, पोलराइजेशन है, इन तीनों को ही अपने को डिटेल में पढ़ रहा है। तो C is the correct answer. D क्या बोल रहा है? फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। अरे भाई डी वाले फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट से पार्टिकल नेचर प्रूव हो रहा है। इन चीज़ों को लिखो, इनफैक्ट इस टेबल को बनाओ। This table summarizes whatever we have learned. These are all the experiments and who has confirmed what. ये पार्टिकल नेचर या वेव नेचर है, ये आपको समझ में आएगा। That is the concept. Okay, एक और कर लो।
है ना। तो देखना एक और चीज़ जो कि आपने पीछे नोट करी है तो नहीं करी है तो देखना, क्या जो रे ऑप्टिक्स लाइट का जब रे बिहेवियर यानी कि लाइट का जो पार्टिकल नेचर है वो लगाना है आपको, ठीक है, ट्रैवलिंग इन स्ट्रेट लाइन लगाना है, तो उसके लिए क्या डायमेंशंस होने चाहिए, कैरेक्टरिस्टिक डायमेंशन मतलब आसपास के क्या डायमेंशन होने चाहिए। Should, should the dimension of the near by object be same order as the wavelength, smaller than the wavelength, larger than the wavelength, और what do you think? Just take a call. इसमें हो सकता है आप में से कई बच्चे गलत भी जाएं, दैट्स फाइन, आप एक बार इसको आंसर ज़रूर करने की कोशिश करें। <clears throat> तो क्या लगता है कि वेव नेचर कब डोमिनेट होगा, पार्टिकल नेचर कब डोमिनेट होगा, है ना। पार्टिकल नेचर रे ऑप्टिक्स की अपन बात कर रहे हैं, पार्टिकल नेचर के केस में characteristics, characteristic dimensions of the slit, for example मैं एक विंडो की बात कर रहा था, जब मैं एग्जांपल से बताऊंगा, हम एक विंडो की बात कर रहे थे, विंडो के डायमेंशंस बहुत ज़्यादा होते हैं as compare to the wavelength of light. Window की जो साइज़ होगी वो वेवलेंथ ऑफ लाइट से तो बहुत ज़्यादा बड़ी होती है, तो उस केस में बेंडिंग नहीं होगी। उस केस में आपको जैसे अगर एक विंडो है जिसको अपन ने ओपन कर रखा है, उससे सनलाइट स्ट्रेट लाइन में आती है, राइट, ये फैक्ट अपने को पता है, स्पेशली सर्दियों के टाइम पे स्ट्रेट लाइन में धूप अंदर है। बट क्या कोई ऐसी विंडो हो सकती है, छोटी स्लिट हो सकती है जिससे लाइट भी बेंड कर जाए, डिफ्रैक्शन बोलते हैं उस प्रॉपर्टी को, तो यस उसके लिए बहुत छोटी ऑर्डर होनी चाहिए, ठीक है। छोटी ऑर्डर अगर होगी उस केस में वेव नेचर प्रूव होगा बच्चों। आई होप आप लोगों ने बड़ी ऑर्डर मतलब much larger than the wavelength लिखा है, तो दैट उसकी वजह से उसका स्ट्रेट लाइन पाथ होगा, यानी कि पार्टिकल नेचर डोमिनेट करेगा, ठीक है। तो दो केसेस बनते हैं यहाँ पे, जैसे कि आपने यहाँ पे पीछे भी देखा होगा ना, usually the dimensions of everything around light is much much greater than its wavelength, है ना। किसने बोला था? हाइगन ने बोला था। स्ट्रेट लाइन में इसलिए दिख रही है क्योंकि wavelength of light is much smaller than the dimensions, मतलब डायमेंशंस ऑफ द ऑब्स्टेकल जो भी है वो वेवलेंथ से काफ़ी बड़े हैं, वेवलेंथ बहुत छोटी है, इस वजह से क्या हो रहा है कि आपको स्ट्रेट लाइन में दिख रहा है, वो स्ट्रेट लाइन अगर मैग्नीफाई करी जाए तो वो क्रेस्ट एंड ट्रफ है, ये फैक्ट है जिसके बेसिस पे आप वेव नेचर होगा या पार्टिकल नेचर होगा उसको बता सकते हैं। जैसे कि एक और केस लेता हूँ मैं, जिसमें आपको मैंने डिफ्रैक्शन बोला ना एक वर्ड, वो कैसे होता है ये बता रहा हूँ। तो एक छोटी स्लिट जब होती है, एक छोटी सी ओपनिंग होती है, किस ऑर्डर की होती है, नैनोमीटर्स माइक्रोमीटर्स के ऑर्डर की ओपनिंग होती है, आपको दिख भी नहीं रही होगी।
लेकिन यस, यहाँ पे अगर लाइट आती है तो वो लाइट कर जाती है बेंड। लाइट बेंड कर जाना मतलब डिफ्रैक्शन हो जाना, जैसे साउंड का डिफ्रैक्शन होता है ना, साउंड विंडो में से आती है वो पूरे घर में भी फैल जाती है। बाहर से अगर ट्रैफिक की आवाज़ आ रही है आपके घर में तो पूरे घर में सुनाई देती है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि sound is not travelling in a straight line. Sound एक डिफ्रैक्शन शो कर रहा है, क्योंकि विंडो की साइज़ और साउंड की वेवलेंथ की साइज़ इक्वल होती है ना। विंडो की साइज़ और साउंड की वेवलेंथ मीटर्स के ऑर्डर में होती है, इस वजह से साउंड का डिफ्रैक्शन बहुत ऑब्वियस है। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ तो दूसरे रूम में भी सुनाई देगा। तो मम्मी किचन से आवाज़ लगी लगाएगी आपको सुनाई देगा, because sound is bending easily around doors, around windows. यहाँ पे डायमेंशन सेम ऑर्डर के वेवलेंथ ऑफ साउंड से, यहाँ पे dimensions much much greater than wavelength होता है। उस केस में मच लार्जर देन वेवलेंथ होने के लिए रे वाला बिहेवियर यानी कि पार्टिकल वाला बिहेवियर शो करेगा, राइट। समझ में आई ये चीज़ें? तो ये बच्चों आपको चीज़ें डिटेल में पढ़नी है। अगर आपने अभी भी एक जस्ट आइडिया लिया है दैट इज़ फाइन, अभी तक इनफैक्ट कुछ लिखना भी नहीं आपने लिखा भी नहीं होगा, बट आइडिया लेना बहुत ज़रूरी है। आइडिया से आपको कंसेप्ट बनता है। देखना यहाँ पे वेव नेचर ऑफ लाइट पढ़ रहे हैं तो अपन बीच बीच में लाइट के वेव बिहेवियर को समझने के लिए वेव का भी एक रिवीजन करेंगे, है ये ज़रूरी नहीं है, बट जैसे मैंने कहा 11th क्लास में कई बार हम लोग वेव्स उतना डिटेल में नहीं पढ़ पाते। फ्रैंकली स्पीकिंग मैंने भी क्लास 11th में वेव्स छोड़ दिया था। जिस कोचिंग में हम पढ़ते थे, साथ ही साथ जिस स्कूल में हम पढ़ते थे, स्कूल में तो 2 दिन में वेव हो गया था, कोचिंग पे करवाया ही नहीं था, या करवाया था उस समय मैं गया नहीं था, जा नहीं पाया था किसी रीज़न से, ठीक है ना। बट वेव नेचर जो होता है वो आ, क्या होता है, वेव कैसे प्रोपोगेट करती है, तो आपने आई थिंक ये एक ट्रांसवर्स वेव का कंसेप्ट समझा होगा, है ना। रिवाइज कर लेते हैं इसको। तो वेव क्या होता है, वेव को डिफाइन कैसे कर सकते हैं? इट्स ए ट्रैवलिंग डिस्टर्बेंस, है ना। इट्स ए ट्रैवलिंग डिस्टर्बेंस जिसमें देखना पार्टिकल ऑफ द रोप ऊपर नीचे मूव करता है। किसी भी रोप पे अगर अपन वेव देख रहे हैं तो उसका पार्टिकल तो ऊपर नीचे मूव कर रहा है, लेकिन क्या चीज़ ट्रैवल कर रहा है बच्चों? डिस्टर्बेंस ट्रैवल कर रहा है ना। What is travelling on the right side is the disturbance और द एनर्जी, राइट। ऐसे अपन डिफाइन करते थे वेव को, याद करो, travelling disturbance and where some physical quantity changes with space and time. Very important two facts देखना, स्पेस एंड टाइम के साथ यानी कि एक्स एंड टी के साथ कोई एक फिजिकल क्वांटिटी चेंज होती है। तो वेव ऑन अ स्ट्रिंग की बात करें तो y equal to A sine k x minus omega t एक इक्वेशन आपने देखी होगी। कितने बच्चों ने ये इक्वेशन कभी भी देखी है बताना, कितने बच्चों ने ये इक्वेशन कभी भी देखी है ये बताना। यस, आपने वेव्स पढ़ा है ना, ये इक्वेशन बिल्कुल याद नहीं, आपने देखी नहीं तो हो सकता है आपने वेव्स कभी नहीं पढ़ा हो, बट I am sure ज़्यादातर बच्चों ने ये इक्वेशन ज़रूर देखी है। क्लास 11th यहाँ पे सभी ने पास किया है, राइट। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, कौन सी फिजिकल क्वांटिटी चेंज हो रही है टाइम के साथ? <clears throat> Y, यानी कि displacement of the particle in y direction is changing with space x and time, चमक रहा है। और उसी तरह से साउंड वेव होती थी जिसको प्रेशर वेव की फॉर्म में भी लिखते थे।
Pressure amplitude sine of k x minus omega t. Sound की वेव को भी प्रेशर वेव की फॉर्म में लिखते थे, याद है? स्पेस एंड टाइम का कुछ तो फिजिकल क्वांटिटी का वेरिएशन होना चाहिए। In case of sound wave that physical quantity is pressure. In case of sound wave that physical quantity is pressure, excess pressure, याद है? ये displacement in Y direction. Transverse wave के केस में वाई डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट होता है। एक लॉन्जिट्यूडनल वेव पढ़ते थे हम, याद है आपको? साउंड वेव की बात कर रहे हैं तो लॉन्जिट्यूडनल वेव होती है, मतलब उसमें कंप्रेशन एंड रेयरफैक्शन बनते थे। एक ट्यूब के अंदर साउंड वेव अगर ट्रैवल कर रहा है, वो किस तरह से ट्रैवल करेगा बच्चों, कि कोई भी पार्टिकल एयर का किसी भी पॉइंट पे, यहाँ पे देख रहे हैं आप एक पार्टिकल है ना, वो सिर्फ आगे पीछे ऑसिलेट कर रहा है, आगे मूव नहीं कर रहा है। कोई भी पार्टिकल एयर का आगे पीछे मूव कर रहा है in the same direction as the direction of propagation, तो इसको अपन बोलते थे लॉन्जिट्यूडनल वेव, है ना। लॉन्गिट्यूडनल नहीं है, बाय द वे कुछ प्रोनाउंसिएशन अपन ठीक कर लेते हैं, बचपन में सभी लोग लॉन्ग लॉन्गिट्यूडनल बोलते थे, but longitudinal is better, longitudinal is more authentic. I think Huygens को भी कई लोग, हाइगन को भी कई लोग अदरवाइज बोलते हैं, पता नहीं क्या बोलते हैं, Huygens is the correct, correct way to pronounce it. यहाँ पे आप समझ गए वेव की definition, it's travelling disturbance, some physical quantity, in this case the excess pressure travels या changes with space and time, ठीक है। इसके अलावा हमने mechanical wave, non mechanical wave का भी एक डिस्टिंग्विश किया है। तो ये अगर वेव ऑन अ स्ट्रिंग है तो मैकेनिकल वेव की कैटेगरी में आती है, जिसमें it requires a medium to propagate. On the same, same method electromagnetic wave भी अपन ने डिफाइन किया है, एक पूरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव चैप्टर अपन ने किया है, जिसमें light wave is having electric and magnetic field changing with space and time, है ना। इसकी इक्वेशन ये वाली होती है, लाइट की इक्वेशन होती है electric field and magnetic field changing with space and time. तो इसका जस्ट एक आइडिया आपको होना चाहिए। जैसे इस चैप्टर में ये इक्वेशन यूज़ नहीं होगी, थैंकफुली इस पूरे चैप्टर में ये इक्वेशन यूज़ नहीं होगी, बट एक दो पॉइंट पे ये इक्वेशन का रेफरेंस हम ज़रूर लेंगे। यार what is light, light is electric field changing with space and time. समझ आ रही है चीज़ें, है ना। और आपको पता होगा कि लाइट वेव पे पूरा एक चैप्टर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, जिससे एक क्वेश्चन हर साल पक्का आता है ना। मतलब ये कुछ चैप्टर्स है, मैं आपको तीन चार चैप्टर्स के नाम बता रहा हूँ जिनसे पक्का क्वेश्चन आने वाला है। Wave optics is obviously one of them, but wave optics थोड़ा लंबा है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हो गया, कम्युनिकेशन सिस्टम अपन करेंगे अभी कुछ दिनों में, सेमीकंडक्टर्स तो है ही है, लॉजिक गेट उसी में आ जाता है सेमीकंडक्टर्स में, ये सब मॉडर्न फिजिक्स के पार्ट है। मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर ये अपन ने जुलाई में कर लिया already. Earth magnetism, permanent magnets, इन सब चैप्टर्स को करने में भी मतलब शायद एक वीकेंड ही लगता है ना, सात आठ चैप्टर है, इनको करने में एक वीकेंड लगता है और इनसे एक एक क्वेश्चन श्योर शॉर्ट आता है, ठीक है। तो electromagnetic wave is also one such chapter, नहीं देखा है तो देख लेना, electric field and magnetic field का वेरिएशन। तो अपना लेक्चर मोस्टली यहाँ से स्टार्ट होता है जहाँ पे आपको कुछ चीज़ें लिखनी पड़ेगी या आपको एक जेनेरिक आइडिया दे दिया कि wave optics में होने क्या वाला है। अपन हाइगन्स कंस्ट्रक्शन, huygens principle की बात करने वाले डिटेल में, but that is not going to happen unless we know the concept of wave front. तो huygens principle को समझने के लिए हमें वेव फ्रंट के कंसेप्ट को समझना पड़ेगा। अभी अपन कुछ देर के लिए वेव फ्रंट के कंसेप्ट को समझेंगे, फिर huygens principle पे आएंगे जल्दी से। तो आप एक नई हेडिंग बनाइए, वेव फ्रंट, है ना। Wave optics चैप्टर में ही सबसे पहले आपको वेव फ्रंट एक कंसेप्ट पढ़ना है एंड इसकी डेफिनेशन एक बार लिख लो आप। Let's write up its definition. Wave front क्या चीज़ है? तो wave front is nothing but contour of all particles which are vibrating in same phase, है ना। इसका आइडिया लेंगे अपन बहुत अच्छे से, बट एक बार तो डेफिनेशन लिखना। कॉन्टूर, कॉन्टूर का मतलब है कलेक्शन, वर्ड है कॉन्टूर जिसका मतलब होता है, अर्थ होता है collection of all the particles which are vibrating in same phase, ठीक है, या लोकस ऑफ ऑल पार्टिकल्स। एक और शब्द अपन यहाँ पे यूज कर सकते हैं, लोकस, जैसे मैथ्स में यूज करते हैं ना हम, locus of all particles will make up a surface actually, ठीक है ना। देखना नीचे एक और डेफिनेशन अपन इसकी लिखी है, definition number two, surface of all points which are having same phase. तो ये सेकंड पॉइंट को देखना ध्यान से समझते हैं, सेम फेज का मतलब क्या। तो अब ये फेज वही कंसेप्ट है जो आपने अगेन एस एच एम में, वेव्स में या as recent as alternating current में तो फेज समझा ही होगा ना। जिन बच्चों ने ऑल्टरनेटिंग करंट अभी तक नहीं पढ़ा है, again a very important topic. तो ऑल्टरनेटिंग करंट में जैसे फेज का कंसेप्ट था, वैसे यहाँ पे फेज का एक कंसेप्ट अपन समझ रहे हैं। देखना यहाँ पे एक सोर्स ऑफ लाइट है बच्चों, ध्यान देना। Now this is a source of light, है ना, this is a source of light जिससे लाइट हर डायरेक्शन में जा रहा है। It's a point source of light. क्या हम बोल सकते हैं ये सोर्स ऑफ लाइट से जो लाइट जा रहा है वो हर डायरेक्शन में जा रहा है? Point source can be thought of as a star हो सकता है, सन, अपना खुद का सन जो है वो भी एक पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट है जिससे लाइट जा रही थ्री डायमेंशन में, हर डायरेक्शन में, थ्री डायमेंशन में, हर डायरेक्शन में, राइट। बट एक पॉइंट ऐसा है या ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिनमें फेज सेम है। फेज सेम होना बेटा मतलब यहाँ पे जो भी पार्टिकल्स है, यहाँ पे जो भी पार्टिकल्स है, same distance from the source पे एक्चुअली जो भी पार्टिकल्स है ना वो सेम फेज में होंगे। फेज मतलब सभी एक साथ मैक्सिमा पे आएंगे, सभी एक साथ जीरो पे आएंगे। If I see all these particles, है ना, locus of all these particles या contour of all these particles are vibrating in same phase, तो they will make up a wave front, है ना। ये चीज़ क्या बन जाती है बच्चों, this is an example of a wave front. एक डायग्राम भी आप बना सकते हैं यहाँ पे, पॉइंट सोर्स से निकलने वाली स्ट्रेट लाइंस एंड एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे, है ना, जैसे आप बनाते हो ना, क्या अंडरस्टैंडिंग लेके अपन बनाते हैं, एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे सारे पार्टिकल्स क्या होंगे, सेम फेज में होंगे।
सेम फेज का मतलब क्या है? सेम स्टेट ऑफ वाइब्रेशन। जिनको फेज का कंसेप्ट बिल्कुल नहीं आता, याद करो यार, फेज का मतलब होता था phase represent state of vibration, state of vibration मतलब मैक्सिमा पे है तो मैक्सिमा पे होंगे, सभी मैक्सिमा पे होंगे, मिनिमम एक पार्टिकल मिनिमा पे है सरफेस पे, सभी पार्टिकल मिनिमा पे होंगे, और ऐसे करके एक सरफेस बनती है। लोकस ऑफ पार्टिकल्स मतलब it's a surface joining all the points which have same phase, phase, ठीक है। लिखा डेफिनेशन लिखा, डायग्राम में एक बार शो भी कर दो। Yes, very nice, very nice. AC में भी किया था देखो, और अपन ने अगर किसी ने एस एच एम भी पढ़ा है याद करो तो एस एच एम में भी ज़ीरो से स्टार्ट करता है, फिर मैक्सिमा पे पाई बाई टू फेज हो जाता है, फिर वापस जब ओरिजिन पे आता है पाई फेज हो जाता है, फिर थ्री पाई बाई टू हो जाता है और टू पाई हो जाता है। फेज क्या चीज़ है? वो एंगल है ना, साइन के अंदर जो भी एंगल होता है वो फेज होता है, वो एक स्टेट ऑफ वाइब्रेशन को रिप्रेजेंट करता है। तो ज़ीरो, पाई बाई टू, पाई ऐसी वैल्यू उसकी हो सकती है। तो ये सारे पार्टिकल सेम फेज में, मतलब सेम स्टेट ऑफ वाइब्रेशन में, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि एक इस तरह का सर्कुलर पैटर्न बन रहा है, राइट बच्चों, इस तरह का सर्कुलर पैटर्न बन रहा है। तो ये सर्कुलर पैटर्न ही ये सरफेस है जो कि सेम फेज में रिप्रेजेंट कर रही है, है ना। इसकी जगह आप साउंड सोर्स को भी मानो ना, ये डायग्राम ओरिजिनली तो एक साउंड सोर्स का है, एक स्पीकर से साउंड जा रही है हर डायरेक्शन में, एक स्पीकर की साउंड जा रही है हर डायरेक्शन में, और उस स्पीकर के वेव फ्रंट्स कैसे बन रहे हैं। तो if I ask you what is the real shape of this wave front, if I ask you this question कि इस वेव फ्रंट की असल में शेप क्या है, सर्कुलर है क्या? यहाँ पे आपको सर्कुलर शेप दिख रही है, इस तरह का डायग्राम आपको बनना चाहिए बच्चों। तो इस तरह का डायग्राम बनाया क्या देख लो, नहीं बनाया तो बना ज़रूर लेना। This is one important understanding जो आपको डायग्राम से ही मिलेगी कि यार पॉइंट सोर्स से जो आपको रेज मिल रही है और वेव फ्रंट्स मिल रहे हैं। देखो पहली बात तो ये जो ब्लू कलर के वेव फ्रंट्स हैं ये क्या हमेशा रेज से परपेंडिकुलर बनाए आपने? क्या हर पॉइंट पे हम बोल सकते हैं कि ये वेव फ्रंट और रे परपेंडिकुलर होंगे एक दूसरे से, है ना? Have you made the diagram like this? Automatically ये डायग्राम ऐसे बनता है, ध्यान दो, ये रे और वेव फ्रंट हमेशा परपेंडिकुलर होते हैं, राइट। रे मतलब प्रोपेगेशन जिस डायरेक्शन में हो रहा है और ये wave front perpendicular to it है, ठीक है। तो ये भी एक फैक्ट हो जाता है, the propagation of the wave happens in direction perpendicular to the wave, ठीक है। लिखने की जरूरत नहीं, डायग्राम में शो कर दो कि direction of propagation and wave front हमेशा एक दूसरे से परपेंडिकुलर होते हैं, ठीक है। ये परपेंडिकुलर शो कर दो डायग्राम में। एंड आई एम आस्किंग कि what is the real shape of this wave front, is it circular, is it what something else?
Mahak, Sushil and Dipanshu are writing spherical. Do you all agree with them? All right, hello Rohit, keep watching यार, कीप वॉचिंग द लेक्चर्स, प्यार देते रहो, लेक्चर्स को लाइक करते रहो, ठीक है। तो spherical is the correct answer because देखना पॉइंट सोर्स से जो लाइट वेव्स जनरेट हो रही है वो थ्री डायमेंशन में हर डायरेक्शन में जा रही है। पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट हो, पॉइंट सोर्स ऑफ साउंड हो बच्चों, जिससे लाइट जा रही है वो हर डायरेक्शन में जा रही है थ्री डायमेंशन में, not just limited to two dimension. हम पॉइंट सोर्स के केस में क्या शेप ऑफ वेव फ्रंट बोलेंगे? We will call it spherical wave front. उस डायग्राम के नीचे आप ये भी लिखें, स्फेरिकल वेव फ्रंट बता रहे हैं अपन, पॉइंट सोर्स बता रहे थे, उसकी थ्री डायमेंशन में एक स्फीयर बनेंगे, आप समझ रहे हो। ये डायग्राम बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, ये डायग्राम आपको बहुत, अ, अच्छे से समझा रहा है, आई एम श्योर। ये एक स्फीयर है बच्चों, ये एक स्फेरिकल वेव फ्रंट है, ये हर डायरेक्शन में जा रहा है। इसको थोड़ा सा और विजुअलाइज करना। आपने अगर कभी पटाखा फूटते हुए देखा है, फायर क्रैकर ना, स्पेशली जो हवा में जाके ऐसे फट जाते हैं, तो उसमें भी आपको जो शेप दिखती है वो दूर से तो सर्कुलर दिखती है, but in reality that is a spherical wave front only. ये देखना जब क्रैकर, फायर क्रैकर बर्स्ट होता है यहाँ पे, वो पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट हुआ, और पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट अपनी लाइट हर डायरेक्शन में भेज रहा है। कुछ समय के लिए तो उस पर ग्रेविटी का इफेक्ट नहीं हो रहा है, ग्रेविटी का इफेक्ट उस पर शुरू शुरू में तो विजिबल नहीं है, इफेक्ट तो हो रहा है बट विजिबल नहीं है। But can you see that there is a spherical wave front here, है ना? यस, देखो मज़ा आया, ये विजुअलाइजेशन में मज़ा आया तो यार थम्स अप बना दो। यही आपने डायग्राम पीछे बनाया, आई होप, है एक point source of light just like a fire cracker burst in the sky, दूर से तो सर्कुलर पैटर्न लगता है बट असल में वो क्या है, थ्री डायमेंशन में स्फेरिकल पैटर्न है, तीन डायमेंशन में फटता है वो स्फेरिकल पैटर्न है, और साथ ही साथ वो स्फीयर के भी सरफेस से परपेंडिकुलर है। जो यहाँ पे परपेंडिकुलर है, स्फीयर की सरफेस से परपेंडिकुलर, समझ में आ रहा है। What is all these wave fronts? What is the shape of the wave front? Spherical, and these are all particles which are vibrating in the same phase. Same phase में यहाँ पे समझ, समझना, जैसे आपके पास टू शॉट थ्री शॉट ऐसा कुछ फोड़े क्या कभी आप? थ्री शॉट भी होता है एक, उसमें क्या ट्वेल्व शॉट भी होता है इनफैक्ट, ठीक ना। उसमें एक जगह क्या होता है, एक जगह पे तीन धमाके होते हैं, वन बाय वन धमाके होता है। I think this is two shot. एक ही जगह पे दो तीन धमाके होंगे ना तो आपको अलग-अलग स्फीयर अलग से दिखेंगे। कैन यू सी, यहाँ पे दो स्फीयर आपको क्लियरली अलग से दिख रहे हैं, देखना अभी आप। इसका क्या मतलब है कि इनका फेज अलग है और इनका फेज अलग है, ये अलग फेज में, ये अलग फेज में। तो जो सेम फेज में आपने एक मार्किंग कर दी वो वेव फ्रंट बन गया है ना। वेव फ्रंट मतलब all these particles which are in the same phase, these ones are in same phase, बाहर भी एक सेम फेज में है। ये बात आपको आई होप समझ में आ रही होगी। इसी तरह से हम एक और देखो प्लेनर वेव फ्रंट समझेंगे यहाँ पे। यहाँ पे एक प्लेनर वेव फ्रंट का भी डायग्राम बनाए। प्लेनर वेव फ्रंट का आप डायग्राम देखना, ऐसे बनाना, बहुत सारे प्लेन्स हैं जो कि एक दूसरे से पैरेलल में हैं। दो तीन प्लेन्स बना दो इस तरह से जो कि एक दूसरे से पैरेलल में है। पैरेलल वेव फ्रंट कब बनते हैं? पैरेलल वेव फ्रंट्स कब बनते हैं बच्चों? एक लास्ट वाला सामने बनाना, सॉरी, प्लेनर वेव फ्रंट्स कब बनते हैं? तो प्लेनर वेव फ्रंट्स बनेंगे जब parallel set of light rays are coming, parallel set of light rays are coming. Planar wave front बनेंगे जब parallel to each other light rays are travelling parallel to each other. अब light rays parallel to each other कब ट्रैवल करती है? जब सोर्स इन्फिनिटी पे होगा। सोर्स जैसे सन है, अभी बहुत अच्छा एग्जांपल है, थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करना। यार अपने पास एक सन है जिस पे एक्चुअली क्या हो रहा है, हर एक पॉइंट पे फ्यूजन रिएक्शन हो रही है। सन पे हर एक पॉइंट पे एक लाइट के सोर्स वाली रिएक्शन हो रही है, फ्यूजन रिएक्शन की वजह से सन चल रहा है। तो पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट है सन पे हर, हर सरफेस पे। पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट की वजह से जो वेव फ्रंट बन रहे हैं ये अल्टीमेटली बहुत दूर जाने पे कैसे हो जाएँगे शेप में, प्लेनर। क्योंकि सन से जो लाइट आ रही है वो ऐसे आ रही है, है ना। वो शुरू में तो स्फेरिकल दिख रही है, बट धीरे धीरे क्योंकि स्फीयर बहुत बड़ा हो गया, अर्थ तक पहुँचते पहुँचते that sphere is so vast, imagine that. तो उस स्फीयर की जो सरफेसेज हैं वो क्या है, प्लेनर सरफेसेज, एक दूसरे से पैरेलल है, और लाइट रेज एक दूसरे से पैरेलल भी है क्योंकि इन्फिनिटी पे सोर्स है। तो आप यहाँ पे क्या इस तरह का एक प्लेनर वेव फ्रंट का डायग्राम शो कर सकते हैं। दो अपन ने अभी तक सीखे हैं, एक तो स्फेरिकल आपको अच्छे से समझ में आ गया, स्फेरिकल आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया। प्लेनर वेव फ्रंट को भी समझने की कोशिश करें कि यहाँ पे भी जो डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन है, लाइट अगर ट्रैवल कर रही है वो perpendicular to, perpendicular to your wave front है। हर एक पॉइंट पे लाइट क्या है, परपेंडिकुलर टू वेव फ्रंट होने ही वाली है। और साथ ही साथ बच्चों ये भी एक शो करो कि हर दो वेव फ्रंट के बीच का डिस्टेंस सेम होता है। हर दो वेव फ्रंट्स के बीच का डिस्टेंस यूजुअली वेवलेंथ के बराबर होता है, यूजुअली, है ना, तो और भी हो सकता है बट यूजुअली ये वेवलेंथ के बराबर होता है। पीछे के डायग्राम में भी आई एम श्योर आपने एक पॉइंट पे नोट किया होगा, अगर नहीं नोट किया तो ध्यान देना यार। ये जो एक डिस्टेंस होता है बिटवीन टू वेव फ्रंट्स ये कांस्टेंट ही होता है और यूजुअली क्या होता है, वेवलेंथ के बराबर होता है। तो ये वेवलेंथ के बराबर होता है डिस्टेंस एक वेव फ्रंट से दूसरे वेव फ्रंट के बीच में, और इसीलिए लाइट को एक वेव फ्रंट से दूसरे वेव फ्रंट पे जाने में, लाइट को एक वेव फ्रंट से दूसरे वेव फ्रंट पे जाने में सेम टाइम लगता है। हम क्या बोलते हैं, और ये वाली प्रॉपर्टी आप लिखना ज़रूर। दो प्रॉपर्टीज, एक तो परपेंडिकुलर होता है, एक प्रॉपर्टी नंबर टू है इन वेव फ्रंट के रिलेटेड, The time taken by the light to travel from one wave front to another is same along any line, है ना। इसका मतलब क्या है, ध्यान से सुनना कि लाइट चाहे इधर से ले लो आप, लाइट ऐसी ले लो, लेकिन एक वेव फ्रंट से दूसरे वेव फ्रंट तक का टाइम, यहाँ से यहाँ तक का टाइम सेम होगा, क्योंकि light is travelling along, uh, one wave front to another along any line. क्यों टाइम सेम होगा, आप यहाँ पे समझ सकते हो कि वेवलेंथ क्योंकि डिस्टेंस सेम है तो टाइम भी सेम होगा। चाहे हम ये वाली रे ले लें, चाहे हम ये वाली रे ले लें, इस वेव फ्रंट से इस वेव फ्रंट तक का टाइम, यहाँ से यहाँ तक का टाइम सेम होगा, because you are travelling from one wave front to another along any line. Okay, all right, Gaurav, Khushi, Sushil, Anshu, Chandan, thank you for the thumbs up. But कुछ चीज़ें लिखते भी रहो बच्चों। एक तो प्लेनर वेव फ्रंट का एक डायग्राम बना लो और उसमें आप एक ये लाइन लिख लो, इस लाइन को एक बार लिख लो। क्या है ये, प्रॉपर्टी है। दो प्रॉपर्टीज अपन यहाँ पे डिस्कस करिए, एक प्रॉपर्टी को लिख लेना, एक को लिखने की जरूरत नहीं थी। एक प्रॉपर्टी तो ये थी कि परपेंडिकुलर में ट्रैवल कर रहे हैं। एक और ये कि time taken by the light to travel from one wave front to another is same along any line. As it is लिख दो, time taken by the light to travel from one wave front to another is same along any line. बच्चों कोई भी लाइन के अलोंग ले लो, आपको time taken by the light ray same मिलेगा। तो यहाँ पे आपका ये वेव फ्रंट का कंसेप्ट समझ में आता है ना। तो प्लेनर वेव फ्रंट का डायग्राम कुछ ऐसा दिख रहा होगा ना, आप लोग के बुक में प्लेनर वेव फ्रंट का डायग्राम देखो कुछ ऐसा दिख रहा है, बनाया। हम ये बोल रहे हैं कि यार एक वेव फ्रंट से दूसरे वेव फ्रंट का टाइम किसी भी रे के अलोंग सेम होगा, क्योंकि डिस्टेंस सेम होगा, सिंपल सी बात है, है ना। बट देखना ये प्रॉपर्टी नंबर वन, ये प्रॉपर्टी नंबर टू अभी हम काम में लेंगे वेव फ्रंट्स बनाने के लिए। तो प्रॉपर्टी नंबर वन क्या थी, rays are perpendicular to the wave front. Side view देखना ये वाला, क्या रेज हमेशा वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर है? This is your planar wave front. Wave front के रेज हमेशा परपेंडिकुलर होती है, आप शो कर सकते हैं यहाँ पे भी कि यह परपेंडिकुलर है। कुछ इस तरह का डायग्राम आपने बना लिया होगा प्लेनर वेव फ्रंट का, रेज परपेंडिकुलर है, शो कर दो, लिखो मत। बट यस ये लाइन लिख लेना, time taken by the light to travel from one wave front to another is same along any line, है ना। दो तीन बार मैंने बोल दिया तो आई होप आपने लिख भी लिया है। चलिए बच्चों यहाँ पे आपका वेव फ्रंट का कंसेप्ट खत्म होता है ना। एक क्वेश्चन भी दूंगा मैं आपको, वेव फ्रंट के कंसेप्ट को आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे, अभी और भी अप्लाई करेंगे अपन, देखना ये क्वेश्चन को एक बार ट्राई करना।
क्या लग रहा है आपको? What is the shape of the wave front produced by a uniform linear source of light? Uniform linear source of light will be like a tube light. अगर एक लीनियर सोर्स ऑफ लाइट है तो वो ट्यूब लाइट की तरह होगा, और उसका किस तरह की शेप आएगी वेव फ्रंट की, आपको ये बताना है। The correct answer of this question is, ये बच्चे बी बोल रहे हैं प्लेनर हो जाएगा क्या? नहीं यार देखो प्लेनर तो नहीं होगा, बट सिलेंड्रिकल होगा। तो देखना इसको थोड़ा सा विजुअलाइज करो कि अगर आपके पास एक लीनियर सोर्स ऑफ लाइट है, उससे लाइट रेस कैसे निकलेगी। अपन ये डायग्राम भी बनाएंगे। एक लीनियर सोर्स ऑफ लाइट है, एक स्ट्रेट लाइन है जिसमें से लाइट निकल रही है हर direction, light is coming out in every direction, ठीक है। What is the shape of the wave front? एक डायग्राम आप भी बनाओ, line banana. But what is the shape of this wave front जो कि इससे बन रहा है? इस वेव फ्रंट की शेप क्या हो जाएगी जो कि इसकी वजह से बन रहा है? तो हम यहाँ पे भी एक इस तरह का सर्कल बना रहे हैं, यहाँ पे भी सर्कल बना रहे हैं, बट हमें पता है ये हर एक पॉइंट पे हो रहा है। तो these are the cylindrical wave fronts, cylindrical wave front जा रहे हैं हर डायरेक्शन में। और आपने इस तरह के डायग्राम्स और भी कहाँ बनाए हुए हैं, आपने इस तरह के डायग्राम्स और भी किसी चैप्टर में तो बनाए हुए हैं। तो देखना इसको कैसे बनाना है ना, एक बार मैं यहाँ पे इस ब्लैंक पेज पे भी बना रहा हूँ, आपको भी बनाना है डायग्राम। ये लीनियर सोर्स ऑफ लाइट है इन्फिनिटी तक है ना, uniform linear source of light मान लो, इन्फिनिटी तक मान लो, और इससे हर एक पॉइंट पे लाइट कैसे निकल रही है, लाइट कैसे निकल रही है, जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड निकलता था ना बच्चों। क्या कौन सा टॉपिक से रिलेवेंट लग रहा है ये थोड़ा बहुत डायग्राम? एक तो इनफाइनाइट लाइन ऑफ चार्ज आपने पढ़ा था, इनफाइनाइट लाइन ऑफ चार्ज से जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकलती हैं उनमें क्या शेप होती है इक्विपोटेंशियल सरफेस की। So that is the topic, equipotential surface. अरे वाह यार, खुशी ने लिखा भी है, वेरी नाइस। इक्विपोटेंशियल सरफेस का कंसेप्ट, यस। तो आपने जो इक्विपोटेंशियल सरफेस का कंसेप्ट सीखा है ना बेटा, वैसा ही आपने यहाँ पे एक और कंसेप्ट सीखा है ऑप्टिक्स में। मतलब देखो ऑप्टिक्स में और इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी कुछ सिमिलैरिटीज है। तो I can assume all these points to be at same phase, I can assume all these points at same distance from the line, at same place, same R पे इलेक्ट्रिक फील्ड सेम होता था, सेम आर डिस्टेंस पे two K lambda by R electric field same होता था ना। वो सारे पॉइंट्स जो कि सेम डिस्टेंस पे होंगे इस लाइन से, लाइन से सेम डिस्टेंस पे होंगे, they will be what at same phase बच्चा। Hence what you have is cylindrical wave front. बना लेना ऐसा डायग्राम, सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट का डायग्राम है ये। सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट कैसे बनते हैं? Uniform linear source of light से, है ना। और इसको ऐसे भी विजुअलाइज करना, आपने फुलझड़ी तो चलाई है यार, है ना, फुलझड़ी चल रही है, लाइट का ही सोर्स है वो भी, उससे कैसे आपको अलग-अलग डायरेक्शन में लाइट्स दिख रही है, और वो पॉइंट जो कि सेम डिस्टेंस पे है फ्रॉम द लाइट सोर्स, वो आर डिस्टेंस सेम है तो वहाँ पे सबका फेज भी सेम होगा, बट नेचुरल है। समझ में आया सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट? समझ आया सभी को? मज़ा आया? यस। सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट पे भी क्वेश्चन आए हुए हैं, और ये एक तो इस तरह का थ्योरेटिकल कंसेप्ट है तो थ्योरेटिकल क्वेश्चन आ सकते हैं। एक बार जल्दी से अपन रिवाइज कर लेते हैं। तीन टाइप के अपन ने सोर्सेज पढ़े। पॉइंट सोर्स की वजह से स्फेरिकल वेव फ्रंट, तो याद देखो पॉइंट सोर्स की वजह से स्फेरिकल वेव फ्रंट बनाया था अपन ने, लगता सर्कल है बट वो स्फीयर है, राइट। लीनियर सोर्स की वजह से सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट बनाया अपन ने। Linear source like a tubelight also will have a cylindrical wave front. अब क्या है कि लाइट इनविजिबल है, मैं पूरे रे ऑप्टिक्स में आपको शुरू के लेक्चर में क्या बताया, लाइट इटसेल्फ इज इनविजिबल, पता है आपको लाइट इनविजिबल है कि जहाँ कहीं पे भी लाइट है, लाइट का पाथ नहीं दिख रहा है तुम्हें। हम तो ये बनाते हैं, ये डायग्राम अपन क्यों बनाते हैं, ताकि लाइट के पाथ को शो कर सके। लाइट खुद तो दिखती नहीं है, लाइट जा रही है ऐसे, ये दिखता है क्या कभी आपको? नहीं दिखता है, लाइट इज इनविजिबल। बट उस कंसेप्ट को अपन समझने के लिए ड्रॉ करते हैं ये ray diagram. Planar wave front parallel source of rays के लिए आता है, उसके लिए सोर्स इन्फिनिटी पे होता है। पैरेलल रेस के लिए आपको प्लेनर वेव फ्रंट मिलता है। जैसे पैरेलल इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के लिए प्लेनर इक्विपोटेंशियल सरफेसेस होती थी, याद है कि नहीं? Parallel electric field, uniform electric field के लिए प्लेनर सरफेसेस होती थी, इक्विपोटेंशियल सरफेसेस भी पॉइंट चार्ज के केस में स्फेरिकल होती थी। ये कंसेप्ट इक्विपोटेंशियल सरफेस जैसा है, एग्जैक्ट सेम नहीं है, जैसा है बोल रहा हूँ मैं, ऑब्वियसली अलग से अलग चैप्टर में पढ़ रहे हैं तो अलग है। और दो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज भी अपन ने समझी है, rays are perpendicular to the wave front, time taken by the light to travel from one wave front to another is same along any line. यहाँ तक क्लैरिटी है, यहाँ तक कंसेप्ट्स क्लियर हो गए आपको? एक और क्वेश्चन से जानेंगे, तो एक बार इस क्वेश्चन को ट्राई करो बच्चों।
ठीक है, तो देखना ये एक फॉर्मेट अभी आई थिंक JEE main में भी ज़्यादा आ रहा है। आपने नोटिस किया ये कुछ पॉइंट्स हैं जिनमें से कौन से पॉइंट सही हैं उस हिसाब से आपको आंसर करना है A B C D. I hope आपने डी नहीं लिखा है यार इसका। Hello, D is not the correct answer I think, let's check it. हाँ, डी मेरे ख्याल से तो करेक्ट नहीं है। और क्या स-, कोई, क्या दूसरा कोई ऑप्शन है देख लेते हैं। Surface where disturbances in same phase, या सरफेस बोल दो, कॉन्टूर ऑफ पॉइंट्स बोल दो, is the definition of wave front. This is definitely correct. Direction of wave at a point is perpendicular to the wave front. Wave का डायरेक्शन और वेव फ्रंट परपेंडिकुलर होते हैं। Wave front of a wave तो पॉइंट सोर्स स्फेरिकल, ये भी सही है, but I think C is the correct answer, क्योंकि डी क्या बोल रहा है देखना, wave front of a wave going along a fixed direction are planes perpendicular to that direction. I think ये भी सही है। ओके, तो I think D is the correct answer. Is it C और is it D? Mild heart attack those who wrote D. I think here the answer is D. पर लैंग्वेज देख लेते हैं डी वाले की। It is D, is D, very nice. D is the correct answer, क्योंकि देखना ये भी सही तो बोल रहा है। Wave front of a wave going in a fixed direction. What is a wave going in a fixed direction? Uniform parallel lines like this, है ना। इसमें आपको प्लेन्स मिलते हैं परपेंडिकुलर टू द डायरेक्शन। आपने प्लेन्स कैसे बनाए? आपने planes perpendicular to the direction ही बनाए ना।
ये आपका वही सही, अ, प्लेनर वेव फ्रंट वाला कंसेप्ट है और डी इसका करेक्ट आंसर। Very nice. तो this completes the first part of our lecture बच्चों। इसमें अपन एक huygens principle वाला पार्ट भी पढ़ने वाले हैं। huygens principle भी आज ही इसी लेक्चर में अपन कवर करने वाले हैं। तो ध्यान देना बच्चों, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर हम बात करें तो पूरे wave optics में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? huygens principle. हाइगन ने जो कंसेप्ट दिया है, हाइगन्स कंस्ट्रक्शन भी बोलते हैं इसको, कैसे ड्रॉ करना है वेव फ्रंट्स को अपने को, कंस्ट्रक्शन का मेथड बताया हाइगन ने। तो उसे हम तीन टुकड़ों में पढ़ेंगे, है ना। huygens principle को हम आज के इस लेक्चर में पढ़ रहे हैं और इसे हम तीन पॉइंट्स की फॉर्म में पढ़ेंगे। जनरली इसके कोई पॉइंट्स एज सच नहीं होते, बट मैंने इसको ब्रेक डाउन कर दिया। प्रिंसिपल यानी जो उन्होंने कहा है, जो कंसेप्ट दिया है, उसको तीन पॉइंट्स में ब्रेक डाउन कर दिया अपन ने। तो आप भी ये तीन पॉइंट्स को लिखेंगे, बट पहले लिखने से पहले I think समझ लो इन्होंने क्या कहा है। सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, is saying that every point on the wave front is also vibrating in the same phase, है ना। तो this very important concept. आपको मैं कुछ एग्जाम्पल्स से बताऊंगा। दो एग्जाम्पल्स अभी अपन ने लिए थे स्फेरिकल वेव फ्रंट के। तो स्फेरिकल वेव फ्रंट कैसे बनता है? पॉइंट सोर्स से। देखो ये भी एक डायग्राम है स्फेरिकल वेव फ्रंट का, जिसमें पॉइंट सोर्स से जो लाइट रेज है वो हर डायरेक्शन में जा रही है, और पॉइंट सोर्स की लाइट रेज अगर हर डायरेक्शन में जा रही है तो हमें पता है कि उन डायरेक्शन से परपेंडिकुलर आप कई बार ऐसे भी कर सकते हो, जैसे इक्विपोटेंशियल सरफेस भी अपन कैसे बनाते थे, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस बना दी उनके परपेंडिकुलर, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस बना दी उनके परपेंडिकुलर हम बनाते थे, तो क्या हमें मिलता था, वेव फ्रंट मिल जाता था यहाँ पे, वहाँ पे इक्विपोटेंशियल सरफेस। इस तरह से अगर आपको एक स्फेरिकल वेव फ्रंट मिल रहा है तो क्या हम बोल सकते हैं बच्चों कि every point on this wave front is also vibrating in the same phase as the with same frequency as the source. ये ऐड कर दो as the source, as the primary source में ऐड कर देता हूँ। In fact as the primary source आप लिख लेना इस चीज़ को, चलो यहीं पे लिखना चालू कर दो आप लोग। देखिए एक एक पॉइंट, तीन पॉइंट्स के फॉर्म में अपन huygens principle समझेंगे, अपना काम हो जाएगा, है ना। What is the first point बच्चों? Every point on the wave front is vibrating in the same phase and with same frequency as the primary source. लिखना चालू करें। huygens principle एक नए पेज पे हेडिंग बनाया है। पहले तीन पॉइंट्स अपन इनके समझेंगे, फिर इनके बहुत सारे एग्जाम्पल्स करेंगे।
अल्टीमेटली समझ में आने ही वाला है। Every point on the wave front vibrates in the same phase with same frequency as the primary source. मतलब क्या है, देखो यार, यहाँ पे एक सोर्स है आपके पास जिसकी वजह से वेव फ्रंट बन रही है, तो उस सोर्स की कोई फ्रीक्वेंसी है, राइट। किसी भी लाइट की सोर्स की कोई फ्रीक्वेंसी है, frequency of light coming from sun, जिसकी वजह से अलग-अलग वेवलेंथ आती है। वेवलेंथ पता है तो फ्रीक्वेंसी निकाल सकते हैं, हर्ट्ज में फ्रीक्वेंसी आती है, समझ में आ रही है। तो कोई भी ऑब्वियसली वेव है तो उसकी फ्रीक्वेंसी भी होती है, और इस सोर्स की जो फ्रीक्वेंसी है बच्चों, वो इनकी भी वाइब्रेशन की फ्रीक्वेंसी है, है ना। ये पॉइंट्स कौन से हैं जो कि वेव फ्रंट पे पॉइंट्स है, देखो इन पॉइंट्स की भी जो वाइब्रेशन हो रही है वो किस फ्रीक्वेंसी से हो रही है, same as the frequency of this source. बात समझ में आ रही है? प्लेनर में समझते हैं ना, ये एग्जाम्पल्स है, नीचे जो आपको मैं बता रहा हूँ वो एग्जाम्पल है, सिर्फ आपको ऊपर वाली लाइन लिखनी है, और ऊपर वाली लाइन का मतलब क्या है, जैसे प्लेनर वेव फ्रंट में अपन समझते हैं। देखना ओरिजिनल सोर्स की कोई फ्रीक्वेंसी थी, इस प्लेन पे जो भी पॉइंट्स है उनकी भी वाइब्रेशन की फ्रीक्वेंसी वही रहेगी, इनके भी कोई तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वाइब्रेशंस की फ्रीक्वेंसी होगी, क्योंकि light is a electric field. तो यहाँ तक आ रहा है अल्टीमेटली इस वेव फ्रंट पे भी अपन जो भी पॉइंट ले रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे, वो भी बच्चों वाइब्रेट करते हुए, अ, पॉइंट्स हैं। ये बात आपको समझने की ज़रूरत है। देखना हाइगेंस ने एक आइडिया दिया है जिसको अप्लाई करना थोड़ा सा टिपिकल है, मतलब थोड़ा सा अगर आप उसको विजुअलाइज कर पाओगे तभी मज़ा आएगा। अपन तो ऑब्वियसली विजुअलाइजेशन के लिए जाने जाते हैं, तो आप ध्यान देना यहाँ पे कि कैसे क्या बोल रहा है बंदा, है ना। ये जो पॉइंट्स है, तीन पॉइंट्स है, प्लेनर वेव फ्रंट की बात कर रहे थे, ये तीन पॉइंट्स भी क्या कर रहे हैं अभी, वाइब्रेट कर रहे हैं, मतलब ये खुद भी एक सोर्स बन गए हैं, है ना। ये पॉइंट आपको धीरे धीरे अपने दिमाग में बनाना है, तो इसको अपन बहुत ही केयरफुली समझ रहे हैं, ध्यान देना। ये तीन पॉइंट्स क्या हैं, मैंने तीन ही पॉइंट्स लिए हैं, ऐसे तो इनफाइनाइट पॉइंट है, ये प्लेन वेव फ्रंट है, प्लेनर वेव फ्रंट है, इस पर ये तीन पॉइंट्स लिए, बट इनके भी क्या होने वाले, वाइब्रेशंस होने वाले हैं, और इनकी वजह से भी वेव फ्रंट बनने वाले हैं, है ना। If you are saying every point on the wave front is vibrating, can we say point number 2 देखना एक बार कि every point on the wave front is now acting like a secondary source. All these points in the diagram are nothing but our secondary source. तो एक टर्म यहाँ पे इंट्रोड्यूस करना बहुत ज़रूरी है, सेकेंडरी सोर्स, जो कि प्राइमरी सोर्स तो नहीं है, है ना। और सुनना मज़ा आएगा, क्योंकि होगा क्या, आप ये चीज़ को किसी बुक में पढ़ने की कोशिश करोगे, फिर 10 वीडियो और देखोगे, उससे बढ़िया अगले 10 मिनट पूरा फोकस रखना है इस लेक्चर में। तो देखना यहाँ पे मैं क्या बोल रहा हूँ कि एक तो प्राइमरी सोर्स है जिसकी वजह से लाइट पहली बात तो बनी, sun is suppose that example, light यहाँ पे बन रही प्राइमरी सोर्स। प्राइमरी सोर्स की जब वाइब्रेशंस किसी वेव फ्रंट पे पहुँच रही है तो हम कह रहे हैं कि यार ये पॉइंट भी वाइब्रेट कर रहे हैं, ये पॉइंट भी वाइब्रेट कर रहे हैं, क्या ये पॉइंट सेम फ्रीक्वेंसी से ही वाइब्रेट कर रहे हैं as the original source? Yes, original source की ही फ्रीक्वेंसी से वाइब्रेट कर रहे हैं। ये बात आपको समझ के चलनी है, ठीक है। उसके बाद क्या इन पॉइंट्स पे अगर वाइब्रेशन हो रही है तो इनको भी सोर्स माना जाए। अगर इन पॉइंट्स की भी वाइब्रेशन हो रही है तो क्या इन्हें भी सोर्स माना जाए? यस, बट क्या इन्हें प्राइमरी सोर्स बोलेंगे? नहीं, ये हो गए आपके सेकेंडरी सोर्स। तो हर एक पॉइंट जो कि वेव फ्रंट पे है एक्ट कर रहा है एक सेकेंडरी सोर्स की तरह, जिससे लाइट और आगे जाएगी, send out spherical waves known as secondary waves, है ना। ये जो स्फेरिकल वेव्स दिख रही है आपको, ये जो स्फीयर की फॉर्म में वेव्स दिख रही है, ये आपकी हो गई सेकेंडरी वेव्स। डायग्राम में भी शो करेंगे अपन। ये जो रेड वेव्स दिख रही है आपको, these are nothing but the secondary waves, ठीक है। And secondary waves are travelling in what direction? In the direction of wave propagation. आप ये भी देख रहे हो कि स्फेरिकल पूरा स्फीयर नहीं बन रहा है, मतलब इस साइड में अपन हेमिस्फीयर ही बना रहे हैं, इस साइड नहीं बना रहे, बिकॉज इनको ट्रैवल करना है in the direction of propagation, है ना। एक तो ये पॉइंट आपको थोड़ा बहुत समझ में आया, अभी इसको लिखो, फिर अपन एक डायग्राम समझेंगे, हम भी एक डायग्राम बनाएंगे यहाँ पे, है ना। एक बार आप इस लाइन को लिख लो जल्दी से, without any change of words, शब्दों को चेंज नहीं करना है। ये जो लाइन ऊपर दिख रही है इसको एक बार जल्दी से लिख लो बच्चों, ठीक है। इसको पूरी तरह से समझने के लिए लिखना ज़रूरी है। बोलो, लिख लिया आपने? huygens principle में हम पॉइंट वाइज, वैसे पॉइंट्स होते नहीं है, मतलब Huygens is not telling you all these points, I am telling you. ये लैंग्वेज वही है, बट इन पॉइंट्स में समझते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहता है कि हर एक पॉइंट जो कि वेव फ्रंट पे है वो एक सेकेंडरी सोर्स की तरह एक्ट कर रहा है। अब डायग्राम में समझो इसको, एक डायग्राम आपको भी बनाना है इसके नीचे। ये एक वेव फ्रंट था अपने पास, अब ये प्लेनर वेव फ्रंट का एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं हम, और इसका हर एक पॉइंट क्या कर रहा है, सेकेंडरी सोर्स की तरह एक्ट कर रहा है। मतलब वो प्राइमरी सोर्स नहीं है तो हम इसको सेकेंडरी पॉइंट सोर्स की तरह एक्ट कर रहा है, और इससे भी वेव फ्रंट्स बन रहे हैं। अब वो वेव्स क्या है, it sends out spherical waves, क्योंकि पॉइंट सोर्स की तरह एक्ट कर रहे हैं ना, तो ये स्फेरिकल वेव बन रही हैं नोन एज सेकेंडरी वेव्स, ठीक है, सेकेंडरी सोर्सेज की secondary waves. These are my diagram बनाओ, these points are my secondary sources.
ठीक है, आराम से समझो, कोई जल्दबाजी नहीं है, यही इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि and these are your secondary waves which are which are obviously spherical, क्योंकि पॉइंट सोर्सेज से क्या बनती है, सेकेंडरी वेव्स। तो देखो मैं कैसे बना रहा हूँ ना, मैं इसको जो अलग-अलग दो तीन बार बनते हैं वैसे बना रहा हूँ, दो बार इनफ होगा वरना ज़्यादा हौच पौच हो जाएगा। और ये सारी क्या है, सेकेंडरी वेव्स, सेकेंडरी वेवलेट्स भी बोलते हैं इनको, क्योंकि ये छोटी-छोटी वेव्स हैं तो वेवलेट एक टर्म है, पिगलेट की तरह है ना। पिगलेट क्या होता है मालूम है? सुअर के जो छोटे-छोटे बच्चे हैं ना, वो बड़े गंदे होते हैं बट बड़े क्यूट लगते हैं कभी-कभी। सेकेंडरी वेव्स के छोटे जो बच्चे हैं वो वेवलेट्स कहलाते हैं, इनको वेव्स ही बोलना ज़्यादा सही है, वैसे वेवलेट्स भी बोलते हैं कभी-कभी। और सेकेंडरी सोर्सेज से बन रही हैं ऑब्वियसली, है ना। अब देखना यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देखो क्या हो रही है। ये डायग्राम आपको समझ में आ रहा है, ये डायग्राम इस तरह से प्रोसीड हो रहा है ना। आपको एक तो ये स्टैटिक डायग्राम नहीं, प्रोसीड हो रहा है। ये सेकेंड, ये एक प्लेनर वेव फ्रंट था, उसके हर एक पॉइंट को आपने सेकेंडरी सोर्स मान लिया, उससे क्या बन गए, सेकेंडरी वेव्स। अब इन सभी का जो सुपरपोजिशन है, इन सभी का जो एक एनवलप है, that will give you another wave front known as secondary wave front. Secondary wave front. देखो सेकेंडरी वेव अलग चीज़ है, सेकेंडरी वेव फ्रंट क्या है, तो इस वेव फ्रंट से एक और वेव फ्रंट जो बन पा रहा है, मतलब एक वेव फ्रंट से दूसरा वेव फ्रंट बनता है, फिर से ये वाला जो वेव फ्रंट है आपका चालू हो जाता है, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट फिर से एक्टिवेट हो गए, एक्टिवेट हो गए मतलब इनसे भी सेकेंडरी वेव्स बनने लगी, ये भी सेकेंडरी सोर्स हो गए, और इस तरह से वेव का प्रोपगेशन आगे चलता रहता है। तो वेव जिस डायरेक्शन में जा रहा है उसी डायरेक्शन में स्फीयर बनाना है। ये हाइगन ने बोला है कि वेव जिस डायरेक्शन में जा रहा है भाई, उसी डायरेक्शन में आपको ये स्फेरिकल वेव फ्रंट्स बनाने, छोटे-छोटे सेकेंडरी वेव्स ऐसे बनानी। और ये आपका पॉइंट नंबर टू होता है, पॉइंट नंबर थ्री भी इनफैक्ट यही हो गया है। तो देखना every point on the wave front is acting like a secondary source, every point on the wave front is acting like a secondary source, it is sending out spherical waves which are known as secondary waves. तो आप सेकेंडरी वेव्स भी बता दो, ब्लू वाली सारी क्या है, सेकेंडरी वेव्स, एंड कौन से डायरेक्शन में सेंड कर रही है, in the direction of wave propagation, मतलब राइट में ही, लेफ्ट में नहीं कर रही है, राइट में जा रही है वेव तो राइट में जा रही है, ठीक है। और इससे जो आपका एक डायग्राम बनता है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग डायग्राम बनता है। तो देखना ये भी एक डायग्राम है जिसमें पॉइंट सोर्स है ना, पीछे अपन ने प्लेनर किया था, लेकिन ये डायग्राम उतना विजुअल नहीं है। तो ये वाला डायग्राम देखो, पॉइंट सोर्स के केस में क्या हो रहा है, ये आपका है ओरिजिनल सोर्स है, जिसको अपन बोल रहे हैं प्राइमरी सोर्स।
है ना, ये आपका है प्राइमरी सोर्स। प्राइमरी सोर्स की वजह से बहुत सारे पॉइंट्स भी सोर्सेज बन गए हैं। आपने पॉन्ड में एक पत्थर फेंक दिया, ठीक है, पॉन्ड में एक पत्थर फेंक दिया, तो वो जिस पॉइंट पे पत्थर गिरा है वो तो हुआ primary source of vibration, but क्या बाकी पॉइंट्स पे भी वाइब्रेशन हो रही है? क्या बाकी पॉइंट्स को प्राइमरी सोर्स बोलना चाहिए? जैसे ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, तो ये पॉइंट सेकेंडरी सोर्सेज, वाइब्रेशन तो ये भी क्रिएट कर रहे हैं। तो इस चीज़ को सोचना यार, यहाँ पे ये ऊपर और नीचे जा रहा है, और हाइगन ने भी ऐसे ही सोचा, इसलिए ये सोचना बहुत ज़रूरी है कि हाइगन थॉट व्हाट एग्जैक्टली बच्चों, कि ये पॉइंट भी तो ऊपर नीचे जा रहा है, और ये पॉइंट अगर ऊपर नीचे जा रहा है तो ये खुद भी वाइब्रेशन करेगा आगे। Water is acting like a stretched membrane. Water की सरफेस क्या होती है? लाइक ए स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन, एक तनी हुई चादर की तरह एक्ट करती है। आपने इस सारी चीज़ें पढ़ी है सरफेस टेंशन में। यार ये पॉइंट अगर ऊपर नीचे जा रहा है, क्या ये भी तो एक वाइब्रेशन क्रिएट करेगा, है ना? And that vibration is secondary waves. Secondary wave से जो अल्टीमेटली आपके पास एक नया वेव फ्रंट आएगा, that is secondary wave front. ठीक है, that is what we have said in the point number 2। I hope point number 2 लिखा भी है और इस तरह का एक डायग्राम भी बना दिया है ना, ये इस तरह का डायग्राम। यार ये सारे पॉइंट्स थे जो कि सेकेंडरी सोर्सेज थे, इनकी वजह से सेकेंडरी वेव्स बनी, उनके एनवलप। अब देखना ये एक पॉइंट भी लिखना ज़रूरी है, मुझे लगता है कहीं ना कहीं किसी तो बोर्ड एग्जाम में आपको ये हेल्प करेगा कि the disturbance beyond this point results from the superposition of secondary wavelets. तो मैंने क्या बताया यहाँ पे, सेकेंडरी वेवलेट्स ये वाली, ठीक है। अब इस पॉइंट के बाद जो वेव फ्रंट बन रहा है वो कैसे बन रहा है, जो नेक्स्ट सेकेंडरी वेव फ्रंट बन रहा है वो कैसे बन रहा है, by the superposition of the secondary wavelets. Superposition मतलब उन सब वेव्स की वजह से जो कल्मिनेशन हो जाता है, उनका जो एडिशन हो जाता है, उनकी वजह से ये एनवलप बन रहा है। एनवलप मतलब outline. An envelope of all these secondary wavelets is displaced outwardly. Envelope of all these secondary wavelets is in fact known as secondary wavefront. ठीक है, तो शब्दों की जो चॉइस होती है ना, कई बार अपने को सब्जेक्टिव पेपर्स में, बोर्ड एग्जाम में कभी-कभी, आ, रिफ्लेक्ट नहीं होती, कई बार भूल जाते हैं क्या लिखना है। तो मैं यहाँ पे आपको कुछ शब्द बता रहा हूँ जिनको आप यूज़ करेंगे, जैसे superposition is a word, classic word. आपने जो पीछे डायग्राम बनाया, आई होप एक तो आपने डायग्राम बनाया यार, ये वाला डायग्राम, ठीक है। तो मैं फिर से समझा रहा हूँ कि कैसे इन सब के सुपरपोजिशन से, सेकेंडरी वेवलेंथ के वेवलेट के सुपरपोजिशन से what you are going to get is secondary wave front.
है ना। तो superposition is one word, and you can also call this secondary wave front as the envelope of these secondary wavelets. Envelope of all these secondary wavelets is known as secondary wavefront. It is displaced outwardly, मतलब ये किस डायरेक्शन में जाएगा, in the direction of propagation. So that is I think understood. I want you to all write these points also in case you are, uh, worried कि आपके huygens principle पे मुझे लगता है कि बोर्ड, कुछ बोर्ड्स तो ऐसे जिनमें पाँच-पाँच नंबर के क्वेश्चन भी आते होंगे, चार-पाँच नंबर के क्वेश्चंस huygens principle को पहले एक दो लाइन में एक्सप्लेन करने पे आते होंगे। तो अगर आप secondary source, secondary wavelets, secondary wave front ये शब्द लिखते हैं तो आई एम श्योर आपको एक नंबर मिल जाएगा उसका। उसके बाद आप ये सुपर पोजिशन से हो रहा है, कैसे बन रहा है, कंस्ट्रक्शन कैसे बन रहा है वो एक्सप्लेन करेंगे तो हो जाएगा। ये सेकंड पॉइंट ही चल रहा है अपना अभी, है ना। As I said second point is the most important point. But ये वाला डायग्राम आपको समझ में आ रहा है कि नहीं? ये पीछे वो जो डायग्राम मैंने आपको बताया था, और यही देखो हाइगन ने सोचा भी, हाइगन ने कैसे इस चीज़ पर अराइव किया, ये सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ब्यूटीफुल चीज़ भी इस चैप्टर की। यार उसने भी यही सोचा कि यार यहाँ पे तो पत्थर फेंका है, तो ये तो प्राइमरी सोर्स है, but why are these waves also going out? भाई ऐसा होना चाहिए ना कि सिर्फ यहीं पे ऊपर नीचे होता रहे, तो यहीं पे ऊपर नीचे हो रहा है, ऐसा क्यों नहीं हो रहा है, यहाँ पे क्यों हो रहा है? क्योंकि ये पॉइंट्स भी वाइब्रेशन सेम फ्रीक्वेंसी से कर रहे हैं। This same frequency point is also very important. यार इनकी भी जो ऑसिलेशन की फ्रीक्वेंसी है ना, ऊपर नीचे जाने की फ्रीक्वेंसी है, देखो एम्पलीट्यूड गिरता जाता है, पॉन्ड में पत्थर फेंको, एम्पलीट्यूड ऑफ द ऊपर नीचे का जो एम्पलीट्यूड है वो धीरे धीरे फेड होता रहता है, बट फ्रीक्वेंसी है ना, एक सेकंड में तीन बार अगर यहाँ पे जहाँ पे स्टोन गिरा है वहाँ पे भी एक सेकंड में तीन बार हो रहा है, तो यहाँ पे भी वही होगा, यहाँ पे भी वही होगा। यहाँ पे frequency of the secondary sources is same, what you get is secondary wavelet. ये आपका एक वेव फ्रंट है जिससे सेकेंडरी वेवलेट्स बन रही है ना, और ये डायग्राम भी बना देना है, since we are making this again, ये मैं फिर से बना रहा हूँ, आपको नोट हो रहा है यार, ये एक पॉइंट सोर्स के लिए डायग्राम हो गया है ना। इस तरह से सेकेंडरी वेवलेट्स बन रही है, क्योंकि ये पॉइंट सोर्सेस थे तो सेकेंडरी वेवलेट स्फेरिकल है, ठीक है, मस्त दिख रहा है, फील आ रही है कि नहीं। और इन सब के सुपरपोजिशन से आपको इन सब के एनवलप से, एनवलप मतलब जो चीज़ बार बार की सरफेस कवर कर रही है बच्चों, एक सेकेंडरी वेव फ्रंट बन रहा है यार। Is that simple literally. इस पॉइंट पे आपको huygens principle समझ तो आ गया, इतनी मुझे भी फील आ गई, आपको भी आ गई होगी कि हाँ ये सारी टर्म्स है, इन सब का एक कंस्ट्रक्शन बना रहे हैं अपन, डायग्राम बना रहे हैं ना, और ये कंस्ट्रक्शन के एक दो एग्जाम्पल्स हैं रिमेनिंग लेक्चर में, तो वो करके अपन, हाँ, बट वो दोनों एग्जाम्पल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बट एक बार तीनों पॉइंट्स लिख लो। आई होप सेकंड पॉइंट आपने लिख लिया। थर्ड पॉइंट है जो कि बड़ा ईजी है, थर्ड पॉइंट देखना, wave fronts move in the space with the velocity of wave in that medium.
थर्ड पॉइंट क्या है, एक बार इसको अपन नेक्स्ट पेज पे ले लेते हैं कि आपको ध्यान से दिखे कि wave fronts move in the space with the velocity of wave in that medium. तो this is an obvious point पर लिखना ज़रूरी है यार ये जो वेव फ्रंट प्रोपोगेट कर रहे हैं आगे, देखो ये एक वेव फ्रंट है और ये भी एक वेव फ्रंट है, और ये वेव फ्रंट बच्चों स्टैटिक नहीं होते, ये आगे मूव करते रहते हैं। क्योंकि अपन डायग्राम बनाते हैं तो उसमें एक ही जगह पे बनाते हैं, बट ये समझना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, these wave fronts are continuously moving, these wave fronts are moving continuously, है ना, in the direction of wave propagation they are moving. अगर ये मूव कर रहे हैं तो किस स्पीड से मूव कर रहे हैं? Wave fronts move in the space with the velocity of wave in that medium. Vacuum में ये स्पीड ऑफ लाइट से मूव करेंगे, ग्लास में वाटर में इनकी स्पीड कम होगी। बट क्या आप सभी ने तीनों पॉइंट्स लिख लिए? पर लाइव चैट में बता दो अगर आपने तीनों पॉइंट्स लिख लिए हैं तो। और दो डायग्राम आपने बनाए होंगे, एक प्लेनर के लिए, एक पॉइंट सोर्स के लिए। एक प्लेनर के लिए, एक पॉइंट सोर्स के लिए, है ना। पॉइंट सोर्स के लिए ये वाला डायग्राम, पॉइंट सोर्स के लिए ये वाला डायग्राम, ठीक है, या फिर प्लेनर के लिए ये वाला डायग्राम। इनमें से एक डायग्राम बना लिया आपने, मेरे ख्याल से दोनों डायग्राम बनाने चाहिए। पॉइंट्स लिख लिए तो बता दो। All right, Anisha, Rishu, ranger, Arvind, Yusuf, Ayushi, Himanshu, चलिए आप लोग को लिख लिया है तो अब देखना, अब इसके दो तीन एग्जाम्पल अपन पढ़ेंगे, ठीक है ना। These are the two examples which are there in your syllabus, चाहे बोर्ड हो या आपका JEE मेन हो। एक क्या है, रिफ्लेक्शन को एक्सप्लेन करिए। बोर्ड में भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं, explain reflection with the help of Huygens wave theory, है ना। हाइगन्स वेव थ्योरी के हिसाब से रिफ्लेक्शन को एक्सप्लेन करिए। एक ये एग्जाम्पल है, एप्लीकेशन है, आप इसको under application of Huygens theory बोल सकते हैं। बट एक नए पेज पे लिखना, नए पेज पे हेडिंग बनाना, reflection based on wave theory, reflection based on wave theory या reflection as explained by Huygens principle, ये अपन समझ रहे हैं। आपने यहाँ पे एक सरफेस दिख रही होगी, M one M two mirror की सरफेस है। आपको भी इस तरह की एक बड़ी डायग्राम बनानी है तो मतलब आप वो नए पेज पे लिखना और देखना यहाँ पे कैसे बनानी डायग्राम, थोड़ा सा ध्यान देना। एक पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है ए, लेट से, एक पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है अपना ए, जिस पे लाइट रे इंसिडेंट होगी और उस पर एक नॉर्मल होगा।
देखना हाइगन ने रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन को कैसे एक्सप्लेन किया, ये चीज़ थोड़ा सा एज I said T D S है तभी वो एक्सप्लेन शायद नहीं कर पाए, सो किसी को चमका नहीं है क्या बोलना चाह रहा है। But yes, it is very important that you explain this in terms of a wave front. Wave front ये देखो अपने पास क्या है, इंसिडेंट वेव फ्रंट ए, और इस पॉइंट पे मैं बी बोल देता हूँ। ये मेरे डायग्राम में क्या दिखना चाहिए मुझे, इंसिडेंट वेव फ्रंट। एक बार आप देख लो थोड़ा सा, ये आपको क्लिक होगा कैसे बनाना है। तो ये बच्चों इंसिडेंट वेव फ्रंट जो कि बन रहा है तीन रेज से, है ना, जो कि बन रहा है तीन रेज से, ray number one, ray number two and ray number three, ठीक है। तीन रेज से एक वेव फ्रंट बना रहे हैं, प्लेनर वेव फ्रंट है obviously. The rays are coming parallel to the, rays are coming parallel to each other. And ये देखो अपना एंगल ऑफ इंसिडेंस है, ये दिख रहा है आपको एंगल ऑफ इंसिडेंस है, ठीक है। अब ध्यान देना, वन का रिफ्लेक्शन एक रे बना देते हैं अपन वन डैश, है ना, ये बना दो, इनफैक्ट यहाँ तक बना दो डायग्राम, तो यहाँ तक डायग्राम बना दो, इंसिडेंट वेव फ्रंट बता दो, पॉइंट्स ए एंड बी बता दो, ठीक है। और देखना यहाँ पे अब आपको क्या करना है, ये वन का रिफ्लेक्टेड रे, रिफ्लेक्शन अपने को आता है पहले से, but reflection as explained by Huygens नहीं आता है। ये वन हो गया, टू को मत बनाना, थ्री को बना रहा हूँ मैं, ध्यान देना। थ्री सपोज जाके यहाँ पे कहीं पे इंसिडेंट होता है, है ना, क्या थोड़ा बड़ा बन गया, क्या थोड़ा सा बड़ा बन गया, ज़्यादा ही फील में चला गया मैं। थ्री को पास ले लेते बट इसको बना ही दिया तो बना देते, ठीक है ना। तो ये डायग्राम दिख रहा है आपको, एंड ये पॉइंट आपका हो गया, let's call this A dash. यहाँ पे भी एक नॉर्मल बनाएँगे अपन और एक रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट बनाएँगे वन और थ्री के साथ। तो वन का reflected ray, it's call it one dash. Three का रिफ्लेक्टेड रे, ध्यान दो, थ्री का रिफ्लेक्टेड रे ऐसे जा रहा है, वन के पैरेलल जा रहा है, और मैं अज्यूम कर रहा हूँ यहाँ पे टू डैश भी ऐसे ही कहीं होगा। तो बच्चा लोग ध्यान देना अभी यहाँ पे, this is the incident wave front and this will be our reflected wave front. This is what we have as our reflected wave front, ठीक है। तो एक बार जैसे मैंने बनाया, बनाओ इसको, इसको आपको काट के दूसरी बार भी बनाना पड़ेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अपन रे ऑप्टिक्स कर चुके हैं। हर एक डायग्राम को दो दो तीन तीन बार बनाना भी अगर पड़ रहा है ना पहली बार में, कोई हर्ज नहीं है।
क्योंकि सीखते वक्त आप चाहे तो कितनी भी बार बना सकते हैं, एग्जाम में एक बार में बनेगा तभी। और ये अभी अपन एक तरह से थ्योरेटिकल एग्जाम के बारे में ही सोच रहे हैं, क्योंकि JEE मेन में तो डायग्राम नहीं बनवाते, बट एटलीस्ट अपने को जानना ज़रूरी है, ठीक है। तो ये डायग्राम एक बार आप बना लो, name the points A dash here and B dash over here. ये डायग्राम बन गया है तो फिर कुछ चीज़ें अभी आप समझना, जल्दी से एक बार डायग्राम बना दो। डायग्राम बन गया, डन डन बोल दिया है पूजा ने। थ्योरी ज़्यादा है, हाँ पहले लेक्चर में तो थ्योरी होगी ना यार। तुम लोग क्या उम्मीद, तुम उम्मीद क्या करते हो कि पहले दिन मैं सारे क्वेश्चन तुम्हें दे दूँ और तुमसे बन जाएंगे? नहीं बनेंगे ना। अभी इसमें भर भर के न्यूमेरिकल है, wave optics is also about numericals, but जैसे रे ऑप्टिक्स का पहला लेक्चर था वो भी थ्योरेटिकल था, और ये तो huygens principle तो थ्योरेटिकल ही चीज़ है, इस पर तो क्वेश्चन ही, आ, इस पर तो क्वेश्चन ही थ्योरेटिकल आते हैं, और देखना एक डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन भी आते हैं। तो अभी कुछ रियलिस्टिक क्वेश्चन बताऊंगा रिसेंट ईयर के डायग्राम बेस्ड, ठीक है। तो I wish this was a bit more symmetrical, थोड़ा आया नहीं है मेरा, बट ये थोड़ा सिमेट्रिकल हो सकता है, समझ रहे हो। इसको अभी भी कर लूँ क्या, नहीं, इसको थोड़ा सा अपन सिमेट्रिकल बना सकते हैं। एंगल्स तो ठीक है मेरे ख्याल से, बट इस लाइन को अपन थोड़ा ऐसे ले सकते हैं, क्योंकि ये एंगल और ये एंगल करीब से दिखना भी चाहिए, ठीक है ना, ठीक है। As I said, if you are not satisfied in one go, make another one, that is fine, that is perfectly fine, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। बट चलो बना लिया क्या, कुछ तो बन रहा है तुम्हारा। एक दो बार और एक्सप्लेन करूंगा, डोंट वरी, आराम से करेंगे इसको एक्सप्लेन भी, बट एक बार यहाँ पे समझ लो। देखो अपने पास ऐसा कुछ डायग्राम आ रहा है, एक इंसिडेंट वेव फ्रंट का और एक reflected wave front, the reflected wave front. Yellow ones are wave fronts and rest of them is line. देखना अब यहाँ पे एक एंगल आई है, है ना, और यहाँ वाला जो एंगल है वो आर ले लेते हैं फिर, है ना। So how can we prove that angle of I equal to angle of R? हमें यही प्रूव करना है कि एंगल आई और आर बराबर है यूजिंग रिफ्लेक्शन का, अ, वेव थ्योरी, है ना। I equal to R prove करने के लिए आप ज्योमेट्री यूज कर सकते हो। अब ध्यान देना है यहाँ पे, फिर देखो ये आई एंगल है तो ये एंगल 90 माइनस आई है क्या? क्या आपको ये बात पता है कि लाइट हमेशा वेव फ्रंट से परपेंडिकुलर होती है? लाइट रे आई और यहाँ पे 90 माइनस आई एंगल बनाएगी तभी 90 डिग्री टोटल होगा, right. That gives me this entire angle is I again, the entire angle is I again because normal से 90 माइनस आई और आई आ जाता है। ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप है इसको डायग्राम में शो करना। ये आई है तो ये वाला एंगल मतलब वेव फ्रंट का भी मिरर से एंगल आई है, वेव फ्रंट का भी मिरर से एंगल आई होता है। ध्यान देना फिर से यहाँ पे हो रहा है, ये आर है, ये 90 माइनस आर है, आर और 90 माइनस आर है, तो ये पूरा एंगल क्या आर है फिर से? तो रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट का मिरर से जो एंगल है आर है, मिरर से जो एंगल है वो आर है, मिरर से वेव फ्रंट का एंगल आई है, और ये दो एंगल्स को अपने को इक्वल प्रूव करना है। Then obviously can we do this by saying that triangle A B A dash, look at triangle A B A dash and another triangle which we have is A dash B dash A, है ना, सेम फ्लो में चलते हैं अपन। जैसे ए बी ए डैश को देखना बच्चों और A dash B dash A को देखना, क्या इन ट्रायंगल्स को हम कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर सकते हैं? क्या ये दो ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट है ये प्रूव हो सकता है क्या? Yes, then which law will prove that? क्योंकि दो एंगल्स तो ऑलरेडी 90 डिग्री दिख रहे हैं मुझे, दो एंगल्स मुझे 90 डिग्री दिख रहे हैं, which are A B A dash and A dash B dash A, which are 90 degree. We have to prove this congruency. Are these two congruent? We have to prove that. ना? दो एंगल्स तो 90 डिग्री हैं, आ, क्या एक साइड भी कॉमन है? Which side is common? A A dash is the common side. ठीक है, तो मुझे बताओ कि साइड एंगल साइड या एंगल साइड एंगल, कौन सी कॉन्ग्रुएंसी यहाँ पे यूज होके कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर देंगे हम, है ना? ये भी बताना मुझे, एस ए एस या ए एस ए, ये सोचना ज़रूरी है इस पॉइंट पे, और डायग्राम बनाना, लिखना नीचे भी। एस ए एस करोगे या ए एस ए करोगे, क्या लगता है आपको? डन डन लिख तो लिया आपने, बट यहाँ पे दिमाग लगाना है थोड़ा। एस ए एस या ए एस ए क्या लगाओगे? तो दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट है, ये प्रूव करना है। Remember that we have to prove, we need to prove that angle of I is equal to angle of R. ये तो प्रूव करना है, गिवन नहीं है। तो अगर कोई एंगल साइड एंगल बोल रहा है, जो कि ज़्यादातर बच्चे बोलते हैं, ये मिसकंसेप्शन है सबसे बड़ा। यहाँ से आप देख सकते हो लाइव चैट में ए एस ए बोल रहे हैं ज़्यादातर बच्चे, तो ये सबसे बड़ा मिसकंसेप्शन है। इस पूरे प्रूफ को आपने स्कूल में भी अगर किया है फिर भी आप ए एस ए ही बोलोगे, क्योंकि ये सबसे बड़ा मिसकंसेप्शन है इस प्रूफ में। यार देखो, एक तो एंगल आपका सेम हो गया, एक साइड आपका कॉमन हो गया, फिर आपको लग रहा है angle I equal to angle R भी है, भाई है नहीं, वो तो प्रूव करना है।
Angle I equal to angle R तो प्रूव करना है आपको। What is the other thing in these two triangles which is same? It is not another angle but it is the side. What is that another side? Please note, ये साइड एंगल साइड में side B A dash is same as side A B dash, क्योंकि ए बी डैश कितना होगा, ध्यान देना, ए बी डैश कितना होगा, एक वेव फ्रंट से दूसरे वेव फ्रंट का डिस्टेंस टी टाइम में देखो ये होगा, एंड एक वेव फ्रंट से दूसरे वेव फ्रंट का डिस्टेंस सेम टाइम में बी से ए डैश, ए डैश भी नहीं लिखते, बी से ए डैश, क्योंकि जिस डायरेक्शन में जा रहा है वो भी सेम स्पीड से सेम टाइम में सेम होगा। तो distance travelled by the light from one wave front to another is same in same time. Property number 2 of the wave front, distance travelled by light, ध्यान देना डायग्राम पे, from one wave front to another is same along any light ray in same time. Same time में सेम डिस्टेंस होगा, है ना, या टाइम टेकन सेम होगा और स्पीड भी सेम है, क्योंकि अभी तो हम एक ही मीडियम में हैं, अभी दूसरे मीडियम में जाएँगे ना तो स्नेल्स लॉ को भी प्रूव करेंगे। डिस्टेंस या time taken by the light ray from one wave front to another is same along any line. तो हमने एक लाइन 1 लिया, एक लाइन 3 लिया, उनको सेम टाइम लग रहा है एंड सेम डिस्टेंस होगा। तो साइड एंगल साइड से प्रूव होता है बच्चों, ये साइड एंगल साइड से कॉन्ग्रुएंसी प्रूव होती है और फिर एंगल इक्वल है ये प्रूव होता है। चमक रहा है क्या? It's not A S A Baba, it is S A S, therefore we can say the angles are also same then. देखो one angle is 90 degree, that is obvious, but this angle is equal to this angle prove करना है। इसको मान के प्रूव कर रहे हो तो फिर मेरे को तो लगता है कि 5 में से 0 ही नंबर मिलते होंगे। बोर्ड्स में शायद ऐसा नहीं होता है, कुछ स्टेप्स के मार्क्स मिलते होंगे, but at the end if you write that A S A because I is equal to R hence I equal to R, अगर ऐसा लिख दोगे तो फिर भैया वो किताब तो आपकी फट जानी चाहिए, बट ऐसा आई थिंक, uh, नहीं होगा। तो ध्यान देना, हम यहाँ पे थोड़ा सा विजुअलाइज करेंगे अपन कि ये इंसिडेंट वेव फ्रंट्स है ना, ये सारे इंसिडेंट वेव फ्रंट्स हैं, और जिस पॉइंट पे इंसिडेंट वेव फ्रंट हिट कर रहा है वहाँ से रिफ्लेक्ट भी हो रहा है ना, यहाँ से ये सेकेंडरी वेव फ्रंट्स है सारे, और जो ये सेकेंडरी वेवलेट्स हैं जिनका जो सुपरपोजिशन है वो सेकेंडरी वेव फ्रंट है। तो older wave fronts and newer wave fronts are the reflected wave fronts, and that is how you get your, uh, Reflection based on wave theory. तो फिर से ध्यान देना, इंसिडेंट वेव फ्रंट तो अपन इसके परपेंडिकुलर बना देंगे प्लेनर वेव फ्रंट से ऑब्वियसली। इनमें से एक वेव फ्रंट यहाँ पे गिरता है तो ये क्या हो जाता है, पॉइंट सोर्स हो जाता है, सेकेंडरी सोर्स हो जाता है। इससे क्या निकलेगी, सेकेंडरी वेवलेट्स। अब ये जो सेकेंडरी वेवलेट्स हैं ये हर एक पॉइंट से निकल रही है, तो इनका सुपर पोजिशन करना पड़ेगा अपने को, एनवलप बनाना पड़ेगा। एनवलप बना के अपने को सेकेंडरी वेवलेट्स जो मिल रहे हैं वो है reflected wavelets, incident wave fronts, reflected wave fronts, and therefore these two angles वो अपन ने ज्योमेट्री से प्रूव किया है और सेम। तो देखना कैसे ज्योमेट्री से प्रूव किया ये भी ध्यान देना कि हमने अलग से बोला है भाई ए से बी तक का टाइम, बी डैश तक का टाइम टी है, देन बी से ए डैश तक का टाइम भी टी होगा। ए से बी डैश तक का time A B dash is C into T, and B से ए डैश तक का टाइम भी सेम होगा। सेम टाइम क्यों होगा? Because light ray takes same time along any line from one wave front to another. ठीक है, वो आपको करने से एस ए एस जो साइड एंगल साइड से प्रूव हो रहा है ये I is equal to R, not the A S A, इस चीज़ को ध्यान रखना। ये दोनों ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट है, और क्या यहाँ पे आप लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन को प्रूव कर चुके हैं, या आप लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन को प्रूव कर चुके हैं कि angle I is equal to angle R है, क्या आप उसको कंप्लीटली प्रूव कर चुके हैं यहाँ पे reflections based on wave theory. यहाँ पे देखना एक और कैच भी है कि सिर्फ इस स्टेटमेंट से आपका रिफ्लेक्शन पूरा प्रूव नहीं हो रहा है, है ना। सिर्फ ये बोल दिया आपने आई इक्वल टू आर, तो रिफ्लेक्शन का एक ही लॉ नहीं होता है। रिमेंबर दैट रिफ्लेक्शन के लॉज होते हैं, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन अपन ने पढ़ा था। Thing we have studied is laws of reflection, and there is one more thing you can prove but by argument. देखना जो रिफ्लेक्शन का सेकेंड लॉ है, आपने अगर रिफ्लेक्शन पढ़ा है मुझसे, अपन ने लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन की बात कर रही थी, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन तो होता ही नहीं है, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन होता है। आपने वहाँ पे आर्ग्यूमेंट से प्रूव कर सकते हैं। देखना यहाँ पे कैसे, ध्यान देना, मज़ा आएगा इसमें, ध्यान देना पड़ेगा। Now since incident wave front plane of the mirror, incident wave front को मैं यहाँ पे हाईलाइट करता हूँ। इंसिडेंट वेव फ्रंट आपको पता है ये वाला, let's draw this green. Now since incident wave front, the plane of the mirror, plane of the mirror क्या है, येलो से बना रहे हैं अपन, and reflected wave front, reflected wave front देखो ब्लू से बना रहे हैं। Since these three are lying in the plane of the paper, क्या ये तीन प्लेन्स आपको प्लेन ऑफ द पेपर से परपेंडिकुलर दिख रहे हैं बच्चों?
Do you think they are perpendicular to what? The plane of the paper. Plane of the paper मतलब आपने जो बोर्ड बनाया है, ये बोर्ड या आपका जो स्क्रीन है वो एक प्लेन है जिनसे ये प्लेन्स परपेंडिकुलर है। अब ये परपेंडिकुलर कैसे हैं? क्योंकि these are just planes. I hope you understand that. I hope you understand that this is a plane बच्चों, this is a plane perpendicular to the plane of the paper in which you have drawn this diagram. ये प्लेन्स तो perpendicular to the plane of the paper हैं। तो क्या हम बोल सकते हैं कि इंसिडेंट रे जो कि इंसिडेंट वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर है, रिफ्लेक्टेड रे जो कि रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर है, and normal to the mirror जो कि प्लेन ऑफ द मिरर के परपेंडिकुलर है। मतलब इन तीनों प्लेन्स के परपेंडिकुलर जो रेज हैं बच्चों, जो लाइंस हैं, जो कि आपको डायग्राम में फिर से बता दूं, this line yellow line normal हो गई ये वाली, and reflected ray which is this one ना, then these all will lie in the same plane, that is the plane of the paper. These three will lie in the same plane. ये भी एक रूल होता था, लॉ होता था। Law number 2, law number 1 make up the laws of reflection. Second, second चीज़ को आप आर्ग्यूमेंट से प्रूव कर रहे हो, मतलब मैथमेटिक्स ही लग रही है इसमें, बट आर्ग्यूमेंट से कई बार प्रूव करते हैं ना अपन यार, क्योंकि ये येलो, सॉरी ग्रीन वाला प्लेन, येलो वाला plane of mirror and blue वाला रिफ्लेक्टेड का वेव फ्रंट परपेंडिकुलर है। Perpendicular to what? Perpendicular to the plane of the paper. इसको विजुअलाइज भी करना है क्योंकि रटने वाली बात है ही नहीं बच्चों। देखो ये एक वेव फ्रंट है जो कि पेपर या स्क्रीन से परपेंडिकुलर है, वेव फ्रंट से परपेंडिकुलर है ये, ठीक है। देयरफॉर इनसे जो परपेंडिकुलर चीज़ें हैं वो सेम प्लेन में लाई करेगी। Incident ray normal to the mirror and reflected ray will lie in the same plane, that is the plane of this. आप इसको वर्ड्स में लिख सकते हो और इसको एज इट इज जब आप अपने आई थिंक अगर बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन अभी भी किसी को आता है तो आप लिखोगे तो I am sure you will get more than enough marks. अगर आप इतना लिख के आते हो, स्पेशली द लास्ट 2 लाइंस, आपको वो एग्जामिनर डेफिनेटली ज़्यादा नंबर देने की सोचेगा, क्योंकि आपको पता होगा ना बोर्ड एग्जाम्स में भी सारे क्वेश्चन कैसे चेक हो पाते हैं, आई डोंट थिंक हो पाते। कुछ, कुछ स्पेशल क्वेश्चंस होते हैं जिनको एग्जामिनर अच्छे से देखता है और फिर ये अंदाज़ा लगाता है यार इस बच्चे को और भी चीज़ें आती है और डेफिनेटली उसको 90 प्लस मार्क्स मिलेंगे। क्या लग रहा है? तो ये तो बच्चों हो गया रिफ्लेक्शन, ठीक है, ये वाला पार्ट तो हो गया रिफ्लेक्शन ना, रिफ्रैक्शन भी है।
उसको भी कर लेते हैं, ठीक है। Reflection based on wave theory में देखना ये डायग्राम भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। ये डायग्राम आप होमवर्क में बनाएंगे, ये डायग्राम को देखना क्या कैसे बनाना है। तो this is a diagram, uh, different from the previous diagram. ये एक पॉइंट सोर्स का डायग्राम है, के पास एक पॉइंट सोर्स है अगर, उसकी वजह से स्फेरिकल वेव फ्रंट्स मिलते हैं। These are your incident wave fronts and incident wave fronts इस केस में स्फेरिकल हैं बच्चों। ये आपके इंसिडेंट वेव फ्रंट्स है जो कि स्फेरिकल हैं। ये पॉइंट सोर्स है, पीछे प्लेनर थे, ये इंसिडेंट वेव फ्रंट है जो कि स्फेरिकल है, समझ रहे हो। तो blue ones are incident wave front, blue are incident wave front, ठीक है। एंड इनके रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट्स कैसे बना रहा हूं मैं, ध्यान देना, रेड से बनाते हैं अपन। देखना यहाँ पे इंसिडेंट होकर ये पहला रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट है, फिर ये दूसरा रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट है, ये तीसरा रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट है, है ना। तो these red ones are my reflected wave front ना। ये डायग्राम आप भी बनाना, आपको बहुत फील आएगी। फील क्या आएगी ध्यान देना कि अगर रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट्स अपने इस तरह से जा रहे हैं ना, प्लेन नहीं है अभी, स्फेरिकल है, इसका मतलब ये हुआ कि उनका जो सोर्स आएगा वो इमेजिनरी स्पेस में आएगा, एंड सोर्स मतलब बेसिकली इमेज हो गया ये ना, वर्चुअल इमेज आ जाएगा इमेजिनरी सोर्स में। तो ये डायग्राम आपको दिख रहा है ना, ये डायग्राम आपको दिख रहा है, समझ में आ रहा है, ठीक है। और इसमें एक और बढ़िया बात क्या है, अगर ये इंसिडेंट रे है अपनी और ये रिफ्लेक्टेड रे है, तो रिफ्लेक्टेड रे हमेशा रेड से परपेंडिकुलर है, इंसिडेंट रे हमेशा ब्लू से परपेंडिकुलर। ध्यान देना फिर से, यहाँ पे आप कहीं पे भी बना लो, है ना, ज़रूरी नहीं कि यहाँ पे, यहाँ पे भी बना लो, but your reflected ray will be perpendicular to red, incident ray will be perpendicular to blue, है ना। एंड इन दो, इन रे डायग्राम से पहले अपन निकालते थे, याद करो, रिफ्लेक्टेड रेस को पीछे ट्रेस करके अपन निकालते थे। अभी अपन क्या कर रहे हैं, वेव फ्रंट से इमेज की पोजीशन निकाल रहे हैं, which is also very clever way. Reflection में पॉइंट सोर्स से, अ, इंसिडेंट वेव फ्रंट भी स्फेरिकल होते हैं और रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट भी स्फेरिकल होते हैं, ठीक है। तो ये प्लेनर वाला डायग्राम था, ये वाला थोड़ा अलग टाइप का डायग्राम है, पॉइंट सोर्स के लिए ये डायग्राम हो जाता है। एक क्वेश्चन ज़रूर करेंगे यहाँ पे, क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7 हो गया ये आई थिंक। आपको यहाँ पे एक बार एक क्वेश्चन आंसर करना है, ट्राई करना है, इसको सोच के आंसर करने का है, टू आंसर एकदम से आंसर मत करना।
क्या लग रहा है? Most people will answer between A and C, but A और सी में कौन सा सही आंसर है पता है आपको? तो ए भी आ रहा है और सी भी आ रहा है, एंड, uh, ज़्यादातर लोग सी लिख रहे हैं, which is the correct answer. And A गलत क्यों है वो भी ध्यान देना बच्चों। देखो एक तो आप ये भी समझो कि अगर ये स्फेरिकल वेव फ्रंट है, ऑब्जेक्ट यहाँ पे होगी, ऑब्जेक्ट यहाँ पे होगी तभी जाके इस तरह का डायग्राम बन रहा है। अरे यार ऑब्जेक्ट की इमेज कैसे बनती? प्लेन मिरर में along the line perpendicular to the mirror. ये तो हम अच्छे से रे ऑप्टिक्स में समझ चुके हैं। ऑब्जेक्ट यहाँ पे तो along the line perpendicular to mirror, image यहाँ पे होगी। अरे यार इमेज यहाँ पे होगी ना तो रिफ्लेक्टेड की शेप ऐसी होगी बेटा, है ना। रिफ्लेक्टेड की इंसिडेंट ऐसे, रिफ्लेक्टेड ऐसे। नहीं तो आप क्या करो, इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे बनाओ, that is even the best. Incident ray ऐसे है तो रिफ्लेक्टेड रे ऐसे थोड़ी होगी, या इमेज यहाँ पे थोड़ी होगी बच्चों, हाँ, इमेज यहाँ, इमेज यहाँ पे कैसे हो सकती है? ऑब्जेक्ट यहाँ पे तो इमेज यहाँ पे कैसे बना रहे ये वाले ऑब्जेक्ट यहाँ पे तो इमेज यहाँ पे होगी सामने, और रिफ्लेक्टेड रे से परपेंडिकुलर आपकी वेव फ्रंट्स होंगी। I think C is the obvious answer. थोड़ा सा डायग्राम बनाने में यकीन रखो, हमेशा डायग्राम बनाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। तो ये अपनी लास्ट एप्लीकेशन, इसको भी कर लेते हैं। लेक्चर अपना ऑब्वियसली लंबे जाएँगे, we are trying to cover as much as in one single lecture. I think this will be good. Uh, refraction based on wave theory एक हेडिंग बनाना नए पेज पे। रिफ्लेक्शन एक एप्लीकेशन है, तो, uh, बताना आपके बोर्ड एग्जाम्स में क्या आता है। हो सकता है आप में से कुछ बच्चों के प्री बोर्ड्स भी हो चुके हों। तो रिफ्लेक्शन या रिफ्रैक्शन में से एक चीज़ तो आता ही आता है। रिफ्रैक्शन यानी कि स्नेल्स लॉ डिराइव करते हैं अपन यहाँ पे। रिफ्रैक्शन मतलब लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रहा है, देखना ये लाइट रे बेंड कर जाता है। This light ray is going to bend like this, right. वो बेंड कैसे हो रही है अपन वो समझेंगे, और बेंड क्यों हो रही है वो भी समझेंगे, और साथ ही साथ आई और आर में रिलेशन निकालेंगे। अब देखना ये चीज़ न्यूटन ने नहीं बताई थी हमें, आई और आर का रिलेशन कैसे निकालें, या रे ऑप्टिक्स में भी अपन ने नहीं समझा था, बट हम यहाँ पे समझ सकते हैं। कैसे समझेंगे? Obviously by drawing an incident wave front. Let's draw an incident wave front A B.
सभी लोग ये हेडिंग बना के ड्राइंग चालू करना कि ए बी अपने पास एक इंसिडेंट वेव फ्रंट है, ए ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंस हो गया, B is a point here, and B से भी गुजरती हुई एक लाइट रे लेनी पड़ेगी, तो एटलीस्ट दो लाइट रेज से एक वेव फ्रंट बनता है। एक वेव फ्रंट के लिए बच्चों दो लाइट रेज तो बनानी पड़ेगी आपको। It's take only two light rays in this case, या तीन ही ले लेते हैं, चलो पीछे भी तीन, दूसरी को पूरा नहीं बनाएंगे बट मेंशन कर देंगे कि दो लाइट रे तीन लाइट रे से बन। फिर ये लाइट रे यहाँ पे आ रहा है। अब इसका थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन इंटरेस्टिंग है ना, एक बार आपने वो कर लिया तो ये वाला आसान भी है बनाना, बट इसमें थोड़ा और मज़ा आएगा। <laughs> इसमें थोड़ा और मज़ा आएगा बच्चों, क्यों आएगा देखना है यहाँ पे। तो अपने को पता है यहाँ पे भी लाइट रे बेंड होने वाली, बट कैसे बेंड होगी क्या होगी वो आगे नहीं बनाएंगे। हमें पता है कि ये एंगल आई है, और अभी आ, अपना रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट कैसे बनाना है थोड़ा ध्यान देना। ये डायग्राम समझ में आ रहा है? ऑलराइट गौरव, thank you. दोनों में से एक पक्का आता है ना, हो सकता है जो भी आपका आ रहा है बोर्ड में, अपन तो समझ रहे हैं जेई के पॉइंट ऑफ व्यू से बच्चों। ये देखना आपको किस तरह के क्वेश्चंस आए हैं, आ सकते हैं, दोनों चीज़ करवाऊंगा भी, बट ज़्यादा नहीं, कुछ होमवर्क में दे देंगे अपन। तो देखना ये डायग्राम बना रहे हो आप, इंसिडेंट वेव फ्रंट बता दो, येलो वाले को नाम दे दो इंसिडेंट वेव फ्रंट। अभी देखना reflected wave, refracted wave front है, यहाँ पे तो रिफ्लेक्टेड हो गई नहीं, रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट कैसे बनाना प्लीज ध्यान देना। तो I know one thing कि A B is one wave front, मतलब ये सारे पॉइंट सेम फेज में है। फिर बी से यहाँ तक, let's name this point A dash, B से ए डैश तक अगर टी टाइम लगाए बच्चों, है ना, क्या मैं लिख सकता हूँ B A dash is V one T या सी वन टी लिख दें अपन, सी वन टी। क्या ये इक्वेशन समझ में आ रही है आपको कि टी टाइम लगा है, बट क्योंकि मीडियम अलग अलग है यहाँ पे स्पीड अलग अलग होगी। जैसा पीछे सी टी और सी टी लिख दिया था, यहाँ पे C one T C two T लिखना पड़ेगा, समझ आ रहा है? And what is the, let's say this is the denser medium. अब अपन अज्यूम कर रहे हैं obviously bending towards the normal करके कि ये डेंसर मीडियम है, ये रेयर मीडियम है। अभी थोड़ा सा ध्यान देना बच्चों, तो यहाँ से यहाँ तक टी टाइम में अगर B A dash distance cover किया है, देन क्या मैं बोल सकता हूँ उसे ए से बी डैश जो भी पॉइंट होगा, ए से बी डैश जो डिस्टेंस होगा ना वो, वो सी टू टी होगा। बट क्योंकि सी टू कम है, क्योंकि ये डेंसर मीडियम है, क्योंकि ये डेंसर मीडियम है तो सी टू कम है, तो यहाँ पे कम डिस्टेंस ट्रैवल करेगा, यहाँ पे ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल किया लाइटर मीडियम है तो उतने ही टाइम में यहाँ पे कम डिस्टेंस ट्रैवल करके बी डैश तक आ जाएगा। तो ये मेरा ए डैश बी डैश बनाने का तरीका है, आप भी बना लो पहले।
ये मेरा मतलब क्या, हाइगन का ही तरीका है एक तरह से, अपन यूज तो हाइगन का ही प्रिंसिपल कर रहे हैं। This is how you will draw your incident and refracted wave front. Refracted थोड़ा सा टेढ़ा हो गया है, रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट थोड़ा सा बेंड हो गया है बेसिकली, तो planar but show it as bending, है ना, क्लॉकवाइज में बेंड हो गया है। And this is your refracted wave front, refracted, reflected नहीं, रिफ्रैक्टेड, है ना। तो बना लिया डायग्राम तो थम्स अप करना, नॉट देन जल्दी से बना लो। ये वन डैश बोल देते हैं इसको भी, अब अपन थ्री डैश बोल देते हैं, परपेंडिकुलर शो भी कर देते हैं, ठीक है बच्चों। तो अभी यहाँ पे अगर आपको हो गया है क्लियर तो ज्योमेट्री लगानी है, ज्योमेट्री लगानी है, और ज्योमेट्री भी कैसे लगानी है थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा यार। ये आई है, ये 90 माइनस आई है, जस्ट लाइक प्रीवियस केस, ये आई है 90 माइनस आई, तो ये एंगल देखो आई होता है, angle of the incident wave front with the boundary. Now in this case mirror नहीं है, ये क्या बाउंड्री है ना, ये ऑरेंज वाला क्या boundary separating the two medium. Incident wave front और बाउंड्री के बीच में आई एंगल है। फिर से देखना सब लोग यार, ये एंगल आर है, ये 90 माइनस आर है, तो ये फिर से आर हो गया, मतलब angle of the incident, angle of the refracted wave front with the boundary is R, angle of the incident wave front with the boundary is I. चमक रहा है। तो अब इसमें क्या करना है, अपने को स्नेल्स लॉ प्रूव करना है। We need to prove Snell's law in this. What is the agenda? Refraction हो रहा है, मतलब to prove mu one sine I equal to mu two sine R. तो क्या ये चीज़ हम प्रूव कर सकते हैं using what, these two triangles again, A B A dash and A dash A dash A B dash, है ना। इन ट्राइंगल्स को अपन यूज करेंगे, राइट एंगल ट्राइंगल्स हैं, राइट एंगल्स भी शो कर दो आप लोग, राइट एंगल ट्राइंगल्स हैं, राइट एंगल्स भी शो कर दिए। आप कैसे साइन आई और साइन आर को निकाल सकते हो, ठीक है। तो मैं अगले पेज पे लिखूंगा वरना यहीं पे हौच पौच हो जाएगा। एक बार आप लिख लो जितना मैंने लिखा है, स्पेशली इक्वेशन 1 2 लिख लेना। देखो ये दोनों इक्वेशन लिखनी ज़रूरी है क्योंकि इसी से आएगा। बी ए डैश और A B dash same time में अलग अलग मीडियम में अलग अलग स्पीड से ट्रैवल किए हैं, तो सेम टाइम ज़रूरी है। Time, time taken from one wave front to another is same along any line. ध्यान दो यहाँ पे, time taken from one wave front to another is same along any line, तो time taken is same, speeds are different because these two are in different media. Very nice. और ये प्रूव करना है, ठीक है।
Done, very good. Amisha, Anisha, Ranger, Sushil, Himanshu, very good. तो ये लिख लिया है, तो आगे बढ़ते हैं। अपने को last, I think last part ही है, बट ये, ये देखना एक विजुअलाइजेशन है जो आपको शो करेगा कैसे रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट बन रहा है, है ना, कैसे रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट थोड़ा टेढ़ा आ रहा है, कि इंसिडेंट वेव फ्रंट ऐसे आ रहा है, रिफ्रैक्टेड ऐसे क्लॉकवाइज में शिफ्ट हो गया क्योंकि ये स्लोअर मीडियम है, है ना। देखना सेकेंड मीडियम स्लोअर है इसलिए ये डिस्टेंस कम है, ये डिस्टेंस ज़्यादा है। ने उस चीज़ का यहाँ पे फ़ायदा उठाया है इस डायग्राम में। इंसिडेंट वेव फ्रंट, फिर ये स्लो हो गया वेव फ्रंट, जैसे ये बना है तो इन दोनों का सुपरपोजिशन, ये है रिफ्रैक्टेड वेव। इस तरफ रिफ्लेक्टेड भी है बट रिफ्रैक्टेड पे अपने को फोकस करना, रिफ्लेक्टेड अपन ने देख लिया। ये पॉइंट जैसे यहाँ तक आया, इन दोनों को मिला के आपने रिफ्रैक्टेड बना दिया। तो this is just for visualisation, आपको विजुअलाइज करवाने के लिए ये स्टैटिक डायग्राम भी अपने पास। यार ये पॉइंट पहले हिट हो गया था, जो इंसिडेंट वेव फ्रंट है आपका उसका ये वाला पॉइंट सबसे पहले हिट हो गया था और ये आपका एक सेकेंडरी सोर्स बन गया था। तो जब तक ये यहाँ पे पहुँच रहा है बच्चों, ठीक है, इन सब के देखना, जैसे ये वाला यहाँ पे पहुँचा और ये वाला जस्ट पहुँचा, है ना, ये क्या आ गया आपका envelope. This is the envelope of all these secondary wavelets and hence it will be called secondary wavefront. चमक रहा है। और एनवेलप वाले भी कंसेप्ट समझ में आता है। ये सारे क्या है, सेकेंडरी वेवलेट्स, सेकेंडरी सोर्सेस के सेकेंडरी वेवलेट्स, छोटे छोटे वेव्स स्फेरिकल हैं, इन सब का कॉम्बिनेशन सुपरपोजिशन जो है वो सेकेंडरी वेव। ये डेंसर, ये रेयरर मीडियम है, ये डेंसर मीडियम है, क्योंकि यहाँ पे स्लो हो गया है सब, वेवलेंथ भी अलग हो गई है। In fact if you know speed decrease हो जाती तो वेवलेंथ भी डिक्रीज हो जाती है। स्लोअर मीडियम में वेवलेंथ भी इनफैक्ट छोटी शो करनी पड़ती है, है ना। ये भी वैसे ही एक डायग्राम है, बट आई थिंक आपने यहाँ तक लिख लिया है। ये डायग्राम आपके इस, आपके नोटबुक में है क्या देख लो। ये एंगल्स आपने बना रखे हैं कि नहीं, एंगल्स बनाओ, कुछ बच्चों ने नहीं बना, ऐसे दिख रहा है मुझे। ये आई है, ये 90 माइनस आई है, ये फिर से आई, सिमिलरली ये आर था, ये 90 माइनस आर, ये फिर से आर। वो दो इक्वेशंस आपने लिख दी थी पीछे भी। तो let's now write down Snell's law के लिए साइन आई की वैल्यू क्या है। If you look at triangle A B A dash, angle A B A dash में साइन आई की वैल्यू कितनी आती है? Sine I is equal to perpendicular upon base, perpendicular upon hypotenuse, sorry, A dash B divided by A A dash.
Equation one, equation one मत लिखो इसको, एज इट इज रहने दो। <clears throat> And in the triangle A dash B dash A, बच्चों in the triangle A dash B dash A sine R कितना है बताओ। A dash B dash A, in this triangle how much is sine of R, that is also perpendicular upon hypotenuse, A B dash divided by A A dash, are we right? And sine I by sine R कितना आ रहा है? Sine I divided by sine R, A A dash cancel होके A dash B divided by A B dash आ रहा है, जो कि C one by C two होता है और जो कि mu two by mu one भी होता है। This proves your Snell's law, this in fact proves your Snell's law. तो ये हाइगन्स कंस्ट्रक्शन से स्नेल्स लॉ प्रूव करने का तरीका है, तो लिख ज़रूर लेना। इसमें कोई डाउट है, दिक्कत है तो बताना बच्चों। रोटेट कैसे हुआ, चमका नहीं, मतलब रोटेट नहीं हुआ है वो असल में, मतलब इट्स अ परसेप्शन, वो क्लॉकवाइज घूम गया है वेव फ्रंट। ये डिस्टेंस ज़्यादा है और ये डिस्टेंस कम है। आप तो ये सोचो ना, जैसे ये जो दो तीन डायग्राम थे ना पीछे, ये आपको यही चीज़ का आभास करा रहे हैं यार ये स्लोअर मीडियम है तो इसका वेव फ्रंट जल्दी बढ़ा हो रहा है, इसका धीरे धीरे बढ़ा हो रहा है, इस वजह से ये वेव फ्रंट क्लॉकवाइज में रोटेट हो गया, मतलब आपकी जो इंसिडेंट रे वो भी टुवर्ड्स द नॉर्मल शिफ्ट हो गई, है ना। और जैसे ये वाला डायग्राम है ना, इसको आप लोग बनाना, आपने पॉइंट सोर्स का बनाया था ना, जैसे इधर भी आई थिंक पॉइंट सोर्स का मैं बनाऊंगा, बट एक बार लिख लो इसे, एक दो एग्जांपल और देखेंगे रिफ्रैक्शन के ही। इसे लिख लिया, संतुष्टि हो गई। स्नेल्स लॉ, क्या स्नेल्स लॉ में बच्चों sine I by sine R equal to C one by C two होता था? नहीं। क्या ये mu two by mu one होता था? यस। वो कैसे आता है वो भी समझ में आता है, क्योंकि C one is C by mu one, C one is C by mu one, C मतलब speed of light in vacuum, and C two is C by mu two, है ना। Mu two by mu one आता है, वो बात आपको क्लियर होगी आई एम श्योर, और ये आपने अल्टीमेटली लिख लिया होगा। <clears throat> ठीक है, mu two by mu one. कोई दिक्कत है यहाँ तक तो बताना, otherwise as I am saying कुछ और एग्जाम्पल्स अपन लेते थे वो समझ में आएगा। ये रोटेट हो रहा है, इसका क्या सिग्निफिकेंस है।
तो रोटेट तो नहीं हो रहा है, आपको ये समझना है कि ये स्लोअर मीडियम है बेटा, स्लोअर मीडियम है तो कम डिस्टेंस है, ए बी डैश को कम बताना था, बी ए डैश को ज़्यादा बताना, इतना बस डिफरेंस आपने समझना है, ठीक है ना। और एक और जैसे मैंने कहा एग्जाम्पल में बता रहा हूँ, तो try to think about this situation also. What is this situation? इसमें बच्चों डेंसर से रेयरर में जा रहा है, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग डायग्राम है, डेंसर से रेयरर में जा रहा है। थोड़ा सा ध्यान देना कि आपका जो इंसिडेंट वेव फ्रंट है वो यहाँ पे जैसे ही हिट किया, ये आपका जो इंसिडेंट वेव फ्रंट है ना, तो यहाँ पे जैसे ही ये एक्टिवेट हो गया, ठीक है, फिर ये पॉइंट, ये पॉइंट बाद में एक्टिवेट, बट इस वाले मीडियम में स्पीड ज़्यादा है, है ना, ये रेयरर मीडियम है, तो you are assuming that V two is greater than V one, उसके हिसाब से आपको यहाँ पे वेव फ्रंट भी ऐसे बनाने पड़ेंगे। तो ये आपका दूसरे डायरेक्शन में रोटेट हो गया, चमक रहा है, है ना। फिर ये डिस्टेंस कम है और ये डिस्टेंस ज़्यादा है, देखना ये वाला डिस्टेंस आपका कम होगा और ये डिस्टेंस ज़्यादा होगा, तो light has literally bent away from normal भी दिख रहा है आपको, ये इंसिडेंट और ये refracted angle R is greater than I भी दिख रहा है, और ये डिस्टेंस ज़्यादा बना दोगे, ये कम बना दोगे तो आपको वो बेंड एंटी क्लॉकवाइज में दिख, दिस इज एंटी क्लॉकवाइज में रोटेशन। तो आई एम जस्ट सेइंग कि just draw one of these diagrams, एक तो तुमने बनाया ये वाला, और एक इस केस का भी बनाना कि अगर आप एक डेंसर मीडियम से रेयरर में जा रहे हो, डेंसर रेयर में जा रहे हो, तो ये डिस्टेंस बड़ा बना देना, एक छोटा बनाना, फिर ये ऐसे रोटेट हो गया है, ठीक है। इट्स जस्ट अबाउट परसेप्शन। मुझे तो इनफैक्ट ये डायग्राम में बड़ा इंटरेस्ट है, ये डायग्राम बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको तुम ड्रॉ करो अभी। This is another classic example, I think we are in the last final phase of the lecture. इसको भी लिख लेना, बना लेना। तो ये क्या हो रहा है देखना, आपको मज़ा आ जाएगा, आपको फील आ जाएगी। ये फिर से आई थिंक डेंसर से रेयरर में देख रहे हैं, ठीक है, डेंसर से रेयरर में देख रहे हैं। और क्या है आपके पास, पॉइंट साइज्ड ऑब्जेक्ट। ये जो आपका सोर्स है ये पॉइंट साइज है, ये सारे इंसिडेंट वेव फ्रंट्स हैं ना। आप तो ऐसे ड्रॉ करना जैसे मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है। मुझे इनफैक्ट इस पे ड्रॉ करना ज़रूरी है वरना है। तो these are all incident wave fronts, these are all of our incident wave fronts. फिर यहाँ पे क्या हो रहा है, इंसिडेंट वेव फ्रंट्स में यहाँ पे ब्रेक आ रहा है ना, जैसे रिफ्लेक्शन में भी हो रहा था इंसिडेंट वेव फ्रंट, यहाँ तक तो रिफ्लेक्शन में भी ऐसे ही थे देखो, ठीक है। But what about the refracted wave front? अब आप ऐसे मीडियम देखना यहाँ पे, अब आप ऐसे, ऐसे मीडियम में जा रहे हैं, यहाँ पे स्पीड ज़्यादा है, ठीक है, तो ये गैप भी बढ़ा दूँगा मैं ना, बिटवीन दिस एंड दिस ये गैप भी मैं बढ़ा दूँगा, है ना। और इसका क्या मतलब हो रहा है, ध्यान देना आप, इसका ये मतलब हो रहा है अपने पास जो इमेज आ रही है, है ना, इन सब वेव फ्रंट्स को देखते हुए कहाँ आ रही है, इसी मीडियम में आ रही है, यहाँ पे कहीं पे आ रही है। ऑब्जेक्ट यहाँ होती थी तो इमेज थोड़ी सी उभरी हुई होती थी। अगर आप यहाँ से देख रहे हो as an observer in the rarer medium like air, object की इमेज थोड़ी उभरी हुई होती थी। ये incident rays perpendicular to incident wave fronts, this is refracted ray perpendicular to these, और इनकी पीछे अपन एक्सटेंड करते हैं, इनको पीछे अपन एक्सटेंड करते हैं तो ये इमेज बनती है। तो डायग्राम को एक बार देखना, फील आ रही है कि नहीं। Incident ray bending away from normal, incident ray bending away from normal, incident rays are perpendicular to the incident wave front, refracted rays are perpendicular to refracted wave front, and refracted rays को पीछे, क्योंकि डाइवर्जिंग के पीछे आप कनेक्ट करेंगे तो इमेज बनती है। ये जो इमेज है वो थोड़ी उभरी हुई है। क्यों उभरी हुई है? क्योंकि इसका जो एक्चुअल डेप्थ है और अपेरेंट डेप्थ है, ध्यान देना बेटा, ये है अपेरेंट डेप्थ डैश, ये है actual depth, that these two are related how, H dash is H by mu. यहाँ पे मस्त चमका है कि नहीं बताना, और इस तरह का डायग्राम खुद भी बनाना, क्योंकि when you make it yourself no, you get a very good feeling. भाई हमने प्लेनर रिफ्लेक्टेड और रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट भी बनाए, और अभी स्फेरिकल रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट से ही है। ग्रीन वाले क्या हैं, these are spherical refracted wave fronts. Yes, planar भी बना दो और स्फेरिकल भी बना दो। These are good enough examples आपके किसी भी लेवल के एग्जाम के लिए, JEE main, JEE advance के। I think this is it. मेरे को एक दो और कंसेप्ट छोटे छोटे हैं। एक तो क्वेश्चन है, आई थिंक एक क्वेश्चन ये करना बहुत ज़रूरी है। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस तरह का क्वेश्चन आपको जेईई मेन में कभी भी मिल सकता है बच्चों। ये क्वेश्चन को देखना एक बार, जेईई मेन के हिसाब से कर लो इसको।
ए बी सी डी है ना, एंगल्स म्यू भी दे रखे हैं, एंगल भी दे रखे हैं। रिफ्रैक्टेड वेवफ्रंट की शेप क्या होगी, किस एंगल पे जाएगा और शेप कैसी होगी उसकी, ये आप यहीं पे ड्रॉ कर लो, जैसे यहाँ पे ड्रॉ कर लो, आपको इंसिडेंट रे ऐसी दिख रही है और रिफ्रैक्टेड ड्रॉ करके बच्चों आंसर करना, if you don't draw then फिर मतलब नहीं है। और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन तो पता ही होगा, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन तो यहाँ से आपको 30 डिग्री आ गया होगा। 30 डिग्री के लिए क्या आंसर है, ए बी सी डी बनाना, तो 30 डिग्री के लिए क्या आंसर है, क्या एक तो इस तरह के वेव फ्रंट्स होंगे, ध्यान दो, क्या ये एंगल 30 डिग्री होगा। मैंने एक चीज़ आपको पीछे काफ़ी पॉइंट करी कि angle of the wave front with the boundary should be 30 degree, and I hope किसी ने 60 भी नहीं लिखा है, क्योंकि ये तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन होने वाला है और ऐसे भी नहीं होने वाला है, इस तरफ नहीं ऐसे होने वाला है। आप ड्रॉ करके देख लो, ऐसे जाने वाला है। Incident ray, refracted ray bending towards the normal, तो 30 डिग्री, ये भी 30 degree. Angle of the incident wave front या refracted wave front with the boundary होना चाहिए 30 डिग्री, नॉट 60 डिग्री। ठीक है, तो वैसे बी लिखा है खुशी ने, गौरव ने, यूसुफ ने बी लिखा है, वेरी नाइस। हिमांशु आपको समझ आ रहा है, आपने ए लिखा है शायद। ये ड्रॉ भी करना पड़ेगा ना, सिर्फ एंगल से थोड़ी चलेगा। Need to draw also how it is getting transferred into the other medium. आप इंसिडेंट रे बना के कर सकते हो, इंसिडेंट रे, रिफ्रैक्टेड रे, फिर ये ऐसे जाएगा, ऐसे नहीं जाएगा। आप तो इसमें ऐसे बोल रहे हो, ऐसे जाके ऐसे चला जाए, हाँ, जो कि मेटा मटेरियल्स के लिए होता है। एक क्वेश्चन है पीवाईक्यू का, मेटा मटेरियल्स रे ऑप्टिक्स में, अगर अभी, अभी तक आपने पीवाईक्यू नहीं किए करना, मेटा मटेरियल्स पे भी एक क्वेश्चन मेन में आया हुआ है रिसेंटली, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नेगेटिव होता है। एनीवे, तो ये एक और क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है आई थिंक ये। This will also make you think a bit. ऐसे भी क्वेश्चन आते, ध्यान देना। एक प्लेनर वेव फ्रंट एक कर्वियर वेव फ्रंट में बन गया है। Figure shows the wave front passing through an unknown optical system. इस बॉक्स में क्या है पता नहीं, वो भी बताना आपको। And the emerging wave front is like this, incident wave front is like this. क्या हो सकता है ये? Which optical system can this be? जो कि पैरेलल लाइट रेज को, अगेन ध्यान देना, पैरेलल लाइट रेज को कन्वर्जिंग लाइट रेज बना दे कन्वर्जिंग लाइट रेज बना दे, पैरेलल लाइट रेज आ रही है तभी तो प्लेनर वेव फ्रंट है, पैरेलल लाइट रेज आ रही है तभी तो प्लेनर वेव फ्रंट था, और कन्वर्ज हो जाए तभी कर्वियर वेव फ्रंट होगा। This is nothing but a refracted wave front and I hope answer आपको चमक चुका है यहाँ पे। तो लेंस ही है, बट कौन सा वाला लेंस है ये? Yes, converging lens, very nice, B is the correct answer. ठीक है, ऐसे भी डायग्राम आपको बनाने हैं। देखो ऐसे डायग्राम्स बना लो। यस, ये एक लेंस है, कन्वर्जिंग लेंस में क्या होगा, इंसिडेंट रेज कन्वर्ज कर जाएंगी, बट बच्चों देखना वेव फ्रंट कैसा होगा। तो ये है अपना इंसिडेंट वेव फ्रंट, प्लेनर है, ध्यान दे रहे हो, इंसिडेंट वेव फ्रंट, और ये अपना रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट, क्योंकि यहाँ पे भी लेंस की वजह से रिफ्रैक्शन हो रहा है। This is what your refracted wave front is all like. ये इंसिडेंट वेव फ्रंट, ये डायग्राम बनाना, बनाओगे तो देखो अलग फीलिंग आई, once you just see and फिर आप आंसर नहीं, नहीं huygens principle में कंस्ट्रक्ट करना मतलब डायग्राम बनाना is the most important thing. Ray optics में भी डायग्राम बनाना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ थी, कैलकुलेशन भी थी, यहाँ पे सिर्फ डायग्राम बनाना है आपको अच्छा। और लेंस के केस में ऐसा आ रहा है, बाकियों में कैसा होगा, है ना, लेंस के केस में ऐसा आ रहा है, बाकियों में कैसा होगा देखना। प्रिज्म में ऐसा होगा क्या, क्या प्रिज्म में जो भी इंसिडेंट रे आ रही थी वो डेविएशन करके जा रही है, जो भी इंसिडेंट रे आ रही थी वो एक डेल्टा करके जा रही है, प्लेनर ही वेव फ्रंट आएगा बट रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट आपका एक एंगल डेल्टा से क्लॉकवाइज टर्न हो जाएगा। इंसिडेंट वेव फ्रंट और रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट में भी एंगल क्या लिख पाएंगे अपन, डेल्टा लिख पाएंगे, निकाले तो डेल्टा निकलेगा, ठीक है। और देखना मिरर के केस में भी कैसा होगा, तो you always draw the rays, incident ray parallel है तो पासिंग थ्रू फोकस हो जाता है, पासिंग थ्रू फोकस हो जाता है तो रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट यहाँ पे भी कर्व ही आता है। यहाँ पे रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट इस तरफ आ रहा है, यहाँ पे रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट राइट में ही जा रहा है। लेंस और मिरर का सिमिलर है बट आई होप आपको डिफरेंस समझ में आ रहा है कि यहाँ पे कन्वर्जिंग राइट में, यहाँ पे कन्वर्जिंग लेफ्ट में, ठीक है। तो इस तरह से आप मतलब ये डायग्राम्स बना सकते हैं। एंड, uh, ये कुछ क्वेश्चन है जो कि होमवर्क के हैं, वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो mostly as you can see theoretical lecture था, थ्योरेटिकल क्वेश्चंस हैं, थ्योरेटिकल क्वेश्चंस हैं, बट कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि JEE advanced में भी आ चुके हैं। वेव फ्रंट के क्वेश्चंस बहुत रेयर आते हैं। ये आज का लेक्चर अपन एक तरह से यही बोलेंगे कि हम JEE कम और बोर्ड एग्जाम्स के लिए ज़्यादा किए हैं, बट आज का लेक्चर समझना बहुत ज़रूरी है आगे के लेक्चर्स को समझने के लिए, राइट। तो इस तरह के क्वेश्चन JEE main में आ सकते हैं कभी भी। बॉक्स के अंदर क्या था, आप लोग आंसर निकाल के वेरीफाई कर लेना। इस तरह के क्वेश्चंस आए हुए हैं पास्ट में ना, कभी हम अभ्यास करेंगे इसका नेक्स्ट वीक और सो में, तब हम इसमें और भी क्वेश्चन कर लेंगे अपार्ट फ्रॉम these question. अभ्यास भी अपने चालू है, कल भी अपन ने किया था, आज भी बच्चों करेंगे, है ना। जिनको अभ्यास के बारे में नहीं मालूम है, नाम को गूगल पे सर्च करना, आपको अनअकैडमी की प्रोफाइल मिलेगी, इस पर फॉलो करके रखना, नोटिफिकेशन आएगी। अभ्यास अपनी वही टाइमिंग पे हो रही है, नाइन थर्टी पी एम पे, है ना। जब भी होती है अपन इसको कम्युनिटी पोस्ट में डाल देते हैं, इस यूट्यूब चैनल के कम्युनिटी पोस्ट में, या फिर टेलीग्राम पे भी आप लोग चेक कर सकते हैं, लिंक अपन डाल देते हैं टेलीग्राम पे, unacademy JEE ग्रुप को फॉलो करके रखना है। साथ ही साथ बच्चों ये लिंक बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसको टाइप करके एंटर मारें, tinyurl dot com slash play J double E को क्रोम में टाइप करके एंटर मारना, गूगल सर्च इसको मत करना, आपको ये पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पे पुरानी अभ्यास की भी सारी लिंक मिल जाएगी। फास्ट ट्रैक रिवीजन, जुनूनी JEE सीरीज़, बहुत सारी सीरीज़ अपन ने करी, उनकी भी लिंक एक ही जगह पे आपको मिल जाती है। इस link is also very important. अभ्यास में भी get to do questions on the screen, in time limit में आंसर करना है। तो ये एक पोल बाउंड प्रैक्टिस है, अभ्यास में अपन रेगुलरली करते हैं, डाउट क्लियरिंग भी करते हैं, स्पेशल क्लासेस में इंटरेक्शन भी करते हैं, बच्चों को रेगुलरली टच में रख के धीरे धीरे इंप्रूव करना होता है, नॉट सडनली। अगर कोई सोच रहा है कि मैं JEE main वाले दिन, दिन जाके मचा दूंगा, तो मतलब बच्चे JEE के लिए सिक्स क्लास से भी प्रिपेयर करते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। तो आप over a period of time improve करोगे। एंड मेरा ये एक्सपीरियंस है कि दो तीन महीने भी अगर आप अभ्यास में रेगुलर हो गए, ये चैनल से बहुत सारे बच्चे जो कि रेगुलर हैं वो ऑलरेडी JEE advance level पे आ गए। It's just a matter of two three months for JEE advance and a few weeks for JEE main. आप अपनी इंप्रूवमेंट खुद देख पाएंगे, but regularity will be the key. तो हर एक अभ्यास में इसके बाद आइएगा, wave optics के अभ्यास अभी तक नहीं हुए, नेक्स्ट वीक से चालू करेंगे अपन। और इस तरह के रिजल्ट्स ये सारे बच्चे इनफैक्ट अपने इस चैनल से रेगुलरली पढ़ते हुए ये A I R one and hundred percentile लाए हैं। आप भी ला सकते हैं इस तरह के अमेजिंग रिजल्ट्स। और उसके लिए आप लोग इस यूट्यूब चैनल पे रेगुलर रहें, स्पेशल क्लासेस में रेगुलर रहें, वो फ्री ऑफरिंग्स है आपकी। आ, आपको अगर किसी बैच का पार्ट होना है तो एक पेमेंट करनी पड़ेगी। Yoddha बैच अपने क्लास 12th का है और ड्रॉपर्स का ना Yogya बैच है, बट इन बैचेस में अब सिलेबस हो गया 23 का अपना। तो यस, रिवीजन कोर्सेज भी हम लॉन्च कर चुके हैं। जो भी रिवीजन कोर्स के अनाउंसमेंट आप चैनल पे अभी देखो तो उड़ान कोड से आप मैक्सिमम डिस्काउंट से ले सकते हो। अभी मैं आपको एक दो कोर्सेज के बारे में बता रहा हूँ, बट जनरल आइडिया ये है कि आपको rupees two three thousand per month पे सारे कोर्सेज की एक्सेस मिल जाती है, सारी लाइव क्लासेस, रिकॉर्डिंग, उनका material and PDF notes and Test series, ठीक है ना। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में पर्सनल कोच की गाइडेंस भी मिलती है, बट उड़ान कोड से इनको मैक्सिमम डिस्काउंट पे आपको लेना है। एक रैंक बूस्टर कोर्स के बारे में आपको पता होगा जो कि 20 तारीख से चालू हो चुका है। वो, अ, 3 मंथ्स का कोर्स है। आप इस प्राइस पे 3 महीने के लिए लगातार पढ़ सकते हैं, जिसमें सारा कंटेंट आपको D P Ps, P Y Qs, test series सब कुछ आपको मिलता है। 90 डेज़ का ये कोर्स है, मतलब जेईई मेन अप्रैल के लिए ये कोर्स हुआ, जिसमें सारा सिलेबस को 3 महीने में करवाया जाएगा। Practice, P Y Q, D P Ps, test series सब कुछ मिलेगी। उसका ये प्राइस है 2519 रुपये, ठीक है। उसके अलावा आपके Offline Centres अगर ये वाले पास में हैं, आपके सिटीज़ से पास में हैं, आप इन सिटीज़ में रहते हैं, तो उड़ान कोड से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट इनमें भी मिल जाएगा। All India test series which is free for everyone. Every JEE 23 aspirant should go to the Unacademy app या just search for All India Test Series Unacademy. JEE Main 23 के लिए नई एक सीरीज़, नई एक टेस्ट सीरीज़ लॉन्च करिए which is free for everyone. आपको इसमें स्कॉलरशिप्स भी मिल जाएगी अगर आप इसमें अच्छा परफॉर्म तो, ठीक है। यस, इसके अलावा आपको एक स्पेशल रैंकर्स ग्रुप का भी टेस्ट हुआ था, उसके बारे में पता होगा। If you have not already applied for it, the link will be there in the description. Aarohan batch 24 aspirants के लिए वो बैच है जिन्होंने अभी तक जेईई की तैयारी 24 के लिए चालू नहीं करी है, आरोहण में आके चालू कर सकते हैं। आज ही से ये बैच चालू हो रहा है। और कुछ है तो बताना बच्चों लाइव चैट में या कमेंट्स में लिख देना। Definitely we are there for you regularly. Thank you, thank you brain hustle, Rishu, Gaurav, love you, take care बच्चा। आ, क्या प्लस पे रिवीजन कोर्स आएगा? बंटी पूछ रहा है। हेलो बंटी, कैसा है? तो प्लस पे रिवीजन कोर्स अपना आने ही वाला है 26 तारीख से। Just wait for that announcement. भी वो कोर्स को कैसे करना है हम लोग वही सोच रहे हैं, बट अपना कोर्स बन चुका है, शेड्यूल बन चुका है, उसकी एक अनाउंसमेंट के लिए वीडियो भी हमने किया है कल। उसके लिए आपको और भी एक, आ, कम्युनिटी पोस्ट में या फिर वीडियो करके अलग से बता दिया जाएगा। तो, आ, stay tuned, take care, till then keep practicing, bye bye.